नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
साल 2020 के आखिरी मंथली current affairs के वीडियो में आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। इस पर्टिकुलर वीडियो में दिसंबर मंथ के सारे के सारे इंपॉर्टेंट current affairs को हम डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले section wise news analysis के माध्यम से और फिर mcq के माध्यम से हमेशा की तरह bilingual फॉर्मेट पर रहेगा। विभिन्न कोर्सेज हमारे चल रहे हैं यहाँ पर प्री और मेंस के लिए, जिनके बारे में आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इन दो गिवन नंबर्स पर। 2020 के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं, आप शुरुआत कर लीजिए जनवरी से लेकर नवंबर तक जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हुए हैं यूपीपीसीएस के, यूपीपीसीएस का प्रीलिम्स, अपर, आरओ मेंस आप ले लीजिए, आरओ प्रीलिम्स ले लीजिए, बीईओ ले लीजिए, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम स्टेट वाइज हुए हैं सभी ने study for civil services के वीडियोस देखकर स्टूडेंट्स ने लगातार अपने सही क्वेश्चंस निकाले हैं अपने एग्जाम्स में। आशा है कि आपके सहयोग से और ईश्वर की कृपा से 2021-22 और अनंत काल तक हम आपकी सेवा में तत्पर रहेंगे और आपके current affairs के क्वेश्चन सही करवाते रहेंगे। शुरुआत करते हैं एग्रीमेंट से। एग्रीमेंट्स में सबसे पहले मर्सिडीज बेंज का ये एच एन आई ग्राहकों वाला, ये जो एस बी आई वाला है, ये हम वैसे नवंबर में डिस्कस कर चुके हैं कि जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं, मर्सिडीज बेंज अगर खरीदेंगे तो बहुत कम प्रोसेसिंग फ़ी पर और आकर्षक दर पर छोटा सा लोन प्रोवाइड करेगी एस बी आई। मतलब छोटा सा क्या लोन, बड़ा ही लोन होगा। हाई एंड ग्राहक जो है, मतलब जो किश्त में ले सकते हैं मर्सिडीज़ की कार और एस बी आई उनको लो प्रोसेसिंग फ़ी में और आकर्षक दर पर ब्याज, आकर्षक ब्याज दर पर लोन उपलब्ध करवाएगा। ये यहाँ पर कहने का मतलब है। और ये जो ये आकर्षक ब्याज दर है, ये हाई एंड ग्राहकों के लिए लायक है। मतलब ब्याज अगर ज़्यादा भी लगाया जा रहा है तो उसमें हाई एंड ग्राहकों को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। खैर, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था। भारत ने फिनलैंड के साथ पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए हाथ मिलाया है, ये इंपॉर्टेंट है। इसे पूछा जा सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन हमारे वनडे एग्जाम्स में कि पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में कार्य करने के लिए हमने किस देश से समझौता किया है, तो ये किया है फिनलैंड के साथ। तो इस समझौते पर हस्ताक्षर वगैरह किसने किए हैं सब आता नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं प्रकाश जावड़ेकर जो इस समय ministry of environment forest and climate change को देख रहे हैं, और फिनिश काउंटर पार्ट यानी कि जो जैसे हमारे यहाँ पर इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर, तो फिनलैंड में उनके काउंटर पार्ट यानी फिनलैंड में जो इन्वायरमेंट मिनिस्टर रहे होंगे क्रिस्टा मिकोनन, वीडियो मोड में इन्होंने साझेदारी पर हस्ताक्षर किए हैं। एडीबी और भारत ने फिर यहाँ पर ऋण समझौता किया है विभिन्न क्षेत्रों में, जैसे भारत सरकार ने मेघालय बिजली वितरण क्षेत्र में सुधार परियोजना के लिए 132.8 मिलियन डॉलर का ऋण मंजूर किया है। उसी प्रकार से एडीबी ने 50 मिलियन डॉलर का ऋण मंजूर किया है किसके लिए? पश्चिम बंगाल में वित्तीय प्रबंधन प्रक्रियाओं और परिचालन में की क्षमता में सुधार के लिए। ठीक, उसके बाद है कि एडीबी ने बेंगलुरु में बिजली वितरण को उन्नत करने के लिए फिर ऋण समझौता किया है। इसकी राशि जरूर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर 190 मिलियन डॉलर का यहाँ पर किया है। एडीबी ने अप्रूव किया है distribution of power in Bengaluru को अपग्रेड करने के लिए। भारत और उज्बेकिस्तान ने यहाँ पर समझौता किया है। नरेंद्र मोदी और उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति शौकत मिर्जोयेव ये आए थे यहाँ पर और ऑनलाइन मोड में यहाँ पर किया गया समझौता। वैसे 448 मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट मंजूर की गई है। किन किन क्षेत्रों में कार्य होगा? सीवरेज ट्रीटमेंट में, सड़क निर्माण, सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में चार विकासात्मक परियोजनाएं की जाएंगी उज्बेकिस्तान में। उसके लिए भारत ऋण देगा यूएस डॉलर्स कितने का? 448 मिलियन का। ठीक है, आ, किसको देंगे हम? उज्बेकिस्तान को। हमसे ये भी पूछ सकते हैं कि किन किन क्षेत्रों में हुआ है। क्लियरली अगर पूछ लें वन टू थ्री करके कि क्षेत्र के नाम दे देंगे, सोलर हो गया, डिजिटल हो गया, सिविल या डिफेंस हो गया, तो इनमें से किस किस में किया है, तो वन टू थ्री फोर या वन टू थ्री या वन टू चूज़ करिए। तो एक बार इसको लिस्ट को देख लीजिएगा, दिमाग में रह जाएगा आपके। नौ समझौते या फिर नौ क्षेत्रों में समझौते किए गए हैं, कनेक्टिविटी में, सिविल न्यूक्लियर एनर्जी में, डिफेंस सिक्योरिटी में, ट्रेड इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट कॉपरेशन में, डिफेंस सिक्योरिटी में, high impact community development projects में और टेररिज्म में, कल्चर, एजुकेशन और पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, मतलब ज़्यादातर जो क्षेत्र होते हैं उसमें समझौता कर लिया गया है। भारत और ऑस्ट्रिया ने समझौता किया है। किस, किन मदों पर समझौता किया है? यहाँ पर जलवायु कार्यान्वयन, पर्यावरण, ऊर्जा और नवाचार तकनीकी मंत्रालय यहाँ पर सहयोग करेगा। यहाँ पर मध्य, मतलब कुल मिलाकर ये पर्यावरण, ऊर्जा, नवाचार तकनीकी मंत्रालय हमारे देश के जो हैं ऑस्ट्रिया के मंत्रालयों के साथ यहाँ पर सहयोग करेंगे इन क्षेत्रों में। ये है कुल मिलाकर। नॉर्वे और भारत ने समझौता किया है, इन ये किन मदों पर किया है? भारत में कीचड़ प्रबंधन ढांचे के विकास के लिए स्वच्छ गंगा राष्ट्रीय मिशन एनएमसीजी जो है इसके थिंक टैंक सी गंगा ने समझौता किया है Norway institute of bio economy research यानी नीबियो के साथ। ठीक है, तो आ, किसका किसका हुआ समझौता बेसिकली? एनएमसीजी का जो थिंक टैंक है सी गंगा और नॉर्वे का Norway institute of bio economy research यानी नीबियो के बीच ये समझौता हुआ है कीचड़ प्रबंधन के क्षेत्र में, कीचड़ प्रबंधन ढांचे के विकास के क्षेत्र में समझौता किया गया है। इंडिया और वर्ल्ड बैंक ने एक और ऋण समझौता किया है। कोविड नाइन्टीन के दौरान हम ऋण ले चुके हैं वर्ल्ड बैंक से मई 2020 में साढ़े सात सौ मिलियन यूएस डॉलर्स का, और एक और ऋण हमने प्राप्त किया है। कोविड नाइन्टीन से उबरने के लिए चार सौ मिलियन डॉलर का ऋण यहाँ पर अप्रूव किया है इंडिया के पुअर लोगों के लिए, ठीक है, गरीबों की सहायता के लिए साढ़े सात सौ मिलियन पहले लिया और चार सौ मिलियन अभी लिया दिसंबर में। ये दोनों आप ध्यान रखिएगा, दोनों राशि अमाउंट ध्यान रखिएगा, ये हो सकता है कभी पूछ ले।
पीएम मोदी जी ने शेख हसीना के साथ द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया था और इसमें कुछ परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। उनमें प्रमुख जो हाईलाइट्स है उनको एक बार देखिएगा। जैसे संयुक्त रूप से हल्दीबाड़ी चिन्हाटी रेलवे लिंक का उद्घाटन किया गया, ये पूछ सकते हैं, ठीक है। दोनों पड़ोसी देशों देशों की सीमाओं को जोड़, जोड़ने का काम करेगा ये। पश्चिम बंगाल में हल्दीबाड़ी है, पाकिस्तान का चिल्हाटी या चिन्हाटी है, इन दोनों के बीच रेलवे लिंक का उद्घाटन किया गया है। तो हमसे पूछ सकते हैं कि ये हल्दीबाड़ी मतलब कहाँ का है, तो ये पश्चिम बंगाल हमारे यहाँ का क्षेत्र है और चिल्हाटी या चिन्हाटी जो है ये बांग्लादेश का क्षेत्र है। शेख मुजीबुर रहमान बंगबंधु के सम्मान में डाक टिकट भी दोनों ने संयुक्त रूप से जारी किया था उनके सम्मान में। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 2100 करोड़ रुपए का ऋण यहाँ पर दिया है त्रिपुरा को। 2100 करोड़ रुपए में से 1600 करोड़ त्रिपुरा खर्च करेगा अर्बन डेवलपमेंट में और 500 करोड़ खर्च करेगा टूरिज्म सेक्टर में, ठीक है। उसके बाद यूएन विमेन ने केरल सरकार के साथ समझौता किया था जेंडर डेटा हब के विकास के लिए। ये आ सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन कि बताइए भारत के किस स्टेट ने यूएन विमेन के साथ जेंडर डेटा हब के विकास के लिए समझौता किया है, तो इसका आंसर हो जाएगा केरल। तो तीन प्रमुख क्षेत्रों में समझौता किया है, डिटेल में बात करें तो जेंडर पार्क की स्थापना के लिए, जेंडर डेटा सेंटर की स्थापना के लिए, लैंगिक समानता पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के दूसरे संस्करण के शुभारंभ के लिए और लैंगिक समानता पर वैश्विक मानक फ्रेमवर्क प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए, महिलाओं का सशक्तिकरण करने के लिए। तो इन मदों पर समझौता हुआ है केरल और यूएन विमेन के बीच, ठीक है। अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं इंपॉर्टेंट। उत्पल कुमार सिंह का अपॉइंटमेंट हुआ है लोकसभा और लोकसभा सचिवालय के महासचिव के तौर पर। इंपॉर्टेंट है ये, कभी-कभी आ जाता है। लोकसभा के सेक्रेटरी कौन है पूछ सकते हैं। सेक्रेटरी जनरल उत्पल कुमार सिंह बने हैं। आईएएस वर्षा जोशी ये नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की अध्यक्ष बनी है। उसके बाद संदीप कटारिया ये बाटा शू ऑर्गेनाइजेशन के ग्लोबल सीईओ बने। और लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी ये सीमा सड़क संगठन यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के सत्ताईसवें महानिदेशक बने हैं, डायरेक्टर जनरल। उसके बाद कुलदीप हांडू ये फिट इंडिया मूवमेंट के एम्बेसडर बनाए गए हैं। छः इंटरनेशनल मतलब छः इंटरनेशनल इवेंट्स में ग्यारह गोल्ड मेडल इनके नाम है। और वुशु टीम जो है हमारी नेशनल वुशु टीम, इसके कोच भी हैं, ठीक। और ये गवर्नमेंट सर्वेंट है, जम्मू कश्मीर पुलिस में ये पुलिस इंस्पेक्टर के रूप में कार्य कर चुके हैं। उसके बाद अनिल सोनी ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ सीईओ बने। मुख्य कार्यकारी अधिकारी ये डब्ल्यू एच ओ के नहीं बने, ध्यान रखिएगा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेशन यानी डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के बने हैं, ध्यान रखिएगा। बहुत अंतर है डब्ल्यू एच ओ में और डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन में। डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के सीईओ बने हैं श्री अनिल सोनी, अनिल सोनी।
एनिका सोरेनस्टैम ये इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन की नई अध्यक्ष बनी है। एक जनवरी 2021 से इनकी नियुक्ति प्रभावित हो आ, मतलब प्रभाव में आएगी। और जेना वोल्ड्रिस ये वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन के नई अध्यक्ष बनी है। उदय कोटक ये कोटक महिंद्रा बैंक के प्रबंध निदेशक बन गए हैं। उसके बाद प्रसार भारती के सी सीईओ जो है शेखर वेमपति। प्रसार भारती के सीईओ शेखर वेमपति जी अब बन गए हैं Asia Pacific Broadcasting Union ABU के उपाध्यक्ष, ठीक है? एबीयू के उपाध्यक्ष बन गए हैं। यानी ये हमारे सीईओ तो हैं ही इस समय प्रसार भारती के शशि शेखर वेमपति, लेकिन अब इनको एडिशनल चार्ज मिल गया है। एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के ये बन गए हैं वाइस प्रेसिडेंट। उसके बाद वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी सत्येंद्र गर्ग, अंडमान निकोबार पुलिस के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल ऑफ़ पुलिस बन गए हैं ये। विनीत अग्रवाल ये Associated Chamber of Commerce and Industry of India, कुल मिलाकर एसोचैम के ये नए अध्यक्ष बने हैं श्री विनीत अग्रवाल। फिक्की हो गया, एसोचैम हो गया और भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कन्फेडरेशन ऑफ़ इंडियन इंडस्ट्रीज हो गया, इनके जो कम से कम प्रेसिडेंट का नाम तो आपको पता होना चाहिए। प्रोफेसर अच्युत सामंता ये बन गए हैं president volleyball federation of India के, ठीक है। एमपीपीसीएस आने वाला है, ये सब चीज़ें पूछी जा सकती हैं क्योंकि एमपीपीसीएस स्पोर्ट्स में पूछता है ये सब चीज़ें और स्टेट नहीं पूछते इतना। ए आर रहमान ये ब्रेक थ्रू इंडिया पहल 2020-2021 के जो एम्बेसडर बन गए हैं ब्रेक थ्रू इंडिया के। अवार्ड्स एंड ऑनर्स में सबसे पहला अवार्ड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, 2021 के हर एग्जाम में इसकी पूछे जाने की संभावना है, एटलीस्ट जो पहले तीन महीने में होंगे। ग्लोबल टीचर अवार्ड जरूर पूछा जाएगा। रंजीत सिंह दिसाले जो है महाराष्ट्र से इन्होंने जीता है, बत्तीस वर्षीय शिक्षक हैं और अभी इनके अचीवमेंट के बारे में बताएँगे। वर्की फाउंडेशन के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है और इसमें वन मिलियन यूएस डॉलर्स का पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। तो ये ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 मिला है पहली बार एक भारतीय को, रंजीत सिंह दिसाले टीचर जो है ये महाराष्ट्र से हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ा अवार्ड था और अगर आप ट्विटर पर स्टडी फॉर civil services को फॉलो करते हैं तो हमने इनका रिट्वीट किया था एक। आ, ये जो है बेसिकली दिशाली जिला परिषद स्कूल जो है ड्रॉट प्रोन विलेज है परितेवाड़ी करके वेस्टर्न इंडिया महाराष्ट्र में, वहाँ पढ़ाते हैं ये। और कोविड नाइन्टीन के दौरान जो इन्होंने जारी रखा बच्चों की पढ़ाई उसके लिए इन्हें मिला था, ठीक है। और ये ग्लोबल सेरेमनी हुई थी वर्चुअल माध्यम से और ये मतलब केबीसी में भी आ चुके हैं, काफ़ी अच्छे व्यक्ति हैं, आप इनको ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। टाइम मैगजीन कई सारे अवार्ड देता है, आपको पता होगा, पर्सन ऑफ द ईयर वगैरह, लेकिन इस बार इन्होंने नया इनिशिएटिव लिया था kid of the year. Kid of the year का ये पहला अवार्ड दिया गया था 2020 में और ये भारतीय मूल की एक अमेरिकन लड़की है, ये ये सत्रह या उन्नीस वर्ष की है, सत्रह अठारह उन्नीस इस रेंज में, गीतांजलि राव इनका नाम है। टाइम मैगजीन ने पहला किड ऑफ द ईयर इन्हें बनाया है और किड ऑफ द ईयर का ये पहला पुरस्कार था, गीतांजलि राव को मिला है। गीतांजलि राव की एज सिर्फ पंद्रह साल की है, ठीक है, यहाँ पर मैंने मिस्टेक किया था, पंद्रह साल की है इनकी एज और इनको टाइम का किड ऑफ द ईयर बनाया गया था। आप इनका ये देख सकते हैं कवर पेज। वैसे इनको कई अवार्ड भी पहले भी मिल चुके हैं, लेकिन जो किड ऑफ द ईयर इनको इसलिए मिला है क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया था एक क्रोम एक्सटेंशन डेवलप करने में जो साइबर बुलिंग के खिलाफ काम करता है। एक इन्होंने एक डिटेक्टर बनाया था, एक सेंसर ऑपरेटेड डिटेक्टर बनाया था जो पीने के पानी में ओपियोइड एडिक्शन को जो है डिटेक्ट कर सकता था। सॉरी माफ़ कीजिएगा, मतलब कंटेमिनेटेड ड्रिंकिंग वाटर को डिटेक्ट कर सकता था। साइबर बुलिंग के लिए इन्होंने एक बनाया था एक्सटेंशन और ओपियोइड एडिक्शन को यहाँ पर एलिमिनेट करने के लिए इन्होंने काम किया है कुल मिलाकर के। उसके बाद राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार यानी कि international king Bhumibol world soil day award 2020 ये मिला है आईकार को। हमारे आईकार को मिला है Indian council of agricultural research को। ये दिया जाता है एफएओ के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन को देखकर आपको कुछ याद आ रहा होगा कि इसे खुद ये 2020 का काफ़ी बड़ा पुरस्कार मिल चुका है, जिसका नाम है Nobel Nobel peace prize. Nobel peace prize 2020 किसे मिला है, ये पूछा गया था बीपीएससी में, एफएओ को मिला, याद रखिएगा। तो एफएओ ये पुरस्कार देता है राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार। ये किसके द्वारा दिया जाएगा आईकार को? बैंकॉक में कार्यक्रम होगा जनवरी 2021 में। थाईलैंड की royal highness princess Mahachakri Sirindhorn ये पुरस्कार आईकार को प्रदान करेंगे। रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज ये मिलेगा पत्रकार राजकमल झा को, ठीक है। उनकी ऊपर उनका उपन्यास है the city and the sea, उसके लिए मिलेगा तीसरा रविंद्रनाथ टैगोर पुरस्कार राजकमल झा को। राजकमल झा के अलावा उन्होंने इन्होंने दो लो, और लोगों को आ, आ, जो है नॉमिनेट किया अवार्ड के लिए। सुल्तान कब्बूस बिन सईद अल सईद ये ओमान से हैं और कोरियोग्राफर संदीप सोपारकर को मिलेगा सोशल अचीवमेंट के लिए ये पुरस्कार। सोशल अचीवमेंट की कैटेगरी में इन दो लोगों को मिलेगा और रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार मिलेगा राजकमल झा को, ठीक है। तो मतलब आप समझ गए, रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज मिलेगा राजकमल झा को और रविंद्रनाथ टैगोर का ये सोशल अचीवमेंट के लिए जो पुरस्कार है दो लोगों को मिलेगा, संदीप सोपारकर को और आ, सुल्तान कब्बूस सईद अल सईद को। संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार यानी कि United Nations investment promotion award 2020 ये मिला है भारत की एजेंसी को यानी इन्वेस्ट इंडिया को। National investment promotion agency of India है जो इन्वेस्ट इंडिया, आप इनका देख सकते हैं। अमित शाह जी ने बधाई दी थी इनको ट्विटर पर और उसकी पिक हमने शेयर की थी टेलीग्राम पर। अगर आप स्टडी फॉर civil services के साथ हैं तो ये सारे इवेंट्स तो आप वैसे भी देख सकते हैं चलते फिरते। जिनेवा स्थित संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन ये जो प्रदान करता है ये अवार्ड, और 180 एजेंसीज में से इन्वेस्ट इंडिया को मिला है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये और एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। Times person of the year कौन है? Times person of the year Joe Biden और कमला हैरिस है, याद रखिएगा इनके नाम। और यही जो है कवर पर आए थे।
आप देखेंगे Times person of the year, ये जो लास्ट इशू होता है DECEMBER का, इसमें तस्वीर डाली जाती है, जो बाइडेन कमला हैरिस है, ध्यान रखिएगा। रामानुजन पुरस्कार जो यंग मैथमेटिशियन को दिया जाता है विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा हर साल, इसमें इस बार चुना गया है Brazilian mathematician doctor Carolina Aravezo को, डॉक्टर कैरोलिना अरवेजो को मिला है। ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में इंस्टीट्यूट फॉर अप्लाइड मैथमेटिक्स में ये गणितज्ञ यानी मैथमेटिशियन है और पहली बार ऐसा हुआ है कि ये गैर भारतीय महिला को मिला है, गैर भारतीय महिला गणितज्ञ को पहली बार ये पुरस्कार मिला है, हालाँकि विदेशियों को पहले भी मिलता रहा है। रामानुजन जी का बर्थडे होता है 22 DECEMBER को, जिस दिन हम, आ, हम कौन सा डे मनाते हैं ये हम डे और डेट्स वाले हम देखेंगे। हालाँकि ये पुरस्कार किससे मिला है और कौन देता है, department of science and technology, ये ध्यान रखिएगा। फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड 2020 ये हर साल के एंड में देते हैं, तो इस बार sports person of the year इन्होंने माना है इलावेनिल वलारिवन को, और sports person of the year पुरुष में इन्होंने माना है sports person of the year Bajrang Punia को, रेसलर को। और खेल को बढ़ावा देने वाला सर्वश्रेष्ठ राज्य फिक्की अवार्ड्स में है मध्य प्रदेश। खेल को बढ़ावा देने वाली सर्वश्रेष्ठ कंपनी निजी क्षेत्र की कौन सी है? अनिल कुंबले की कंपनी है, ठीक। ये सारे अवार्ड्स वर्चुअली अनाउंस किए गए थे कोविड नाइन्टीन की वजह से। Social entrepreneur of the year 2020 का अवार्ड ये श्वाब फाउंडेशन और जुबिलेंट इंडिया फाउंडेशन देती है। प्रवाह और कम्युनिटी द यूथ कलेक्टिव के संस्थापक सदस्य बोर्ड मेंबर अशरफ पटेल को ये अवार्ड मिला है। ये प्रवाह और community the youth collective C Y C करके ये ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी संस्थापक सदस्य है, इसके संस्थापक सदस्य अशरफ पटेल को ये मिला है अवार्ड, ये social entrepreneur of the year. Smriti Irani ji ने अवार्ड इन्हें दिया था सरमनी में। बंग बंधु पुरस्कार, बंग बंधु पुरस्कार शुरू होगा। यूनेस्को ने प्रस्ताव भेजा था यूएन को, यूएन ने मान लिया है, यूएन एजेंसी के कार्यकारी बोर्ड ने मान लिया है कि हम जो है अगले साल से यानी 2021 से बंग बंधु पुरस्कार दिया करेंगे क्रिएटिव इकोनॉमी के क्षेत्र में। क्रिएटिव इकोनॉमी के क्षेत्र में जो अच्छा कार्य करेगा उसे बंग बंधु पुरस्कार दिया जाएगा 2021 से। तो ये यूनेस्को का बंग बंधु पुरस्कार नवंबर 2021 में अनाउंस किया जाएगा। हम देखेंगे ये कि किसे मिलेगा। ये ये पूछ सकते हैं अभी के लिए कि बताइए बंग बंधु पुरस्कार जो यूनेस्को ने अनाउंस किया है ये किस क्षेत्र में दिया जाएगा। आपसे पूछे तो इसका ना, तो आप उसमें ऑप्शन में चूज करेंगे क्रिएटिव इकोनॉमी के क्षेत्र में। एशिया के लिए गोल्डमैन पर्यावरणीय पुरस्कार यानी कि gold, Goldman environmental prize 2020 Asia region के लिए किसे मिला है? गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार एशिया रीजन के लिए मिला है म्यांमार के पॉल सीन टोआ को, ठीक है। ये आईयूसीएन के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है, याद रखिएगा। आईयूसीएन के एशिया रीजनल ऑफिस ने पुरस्कार दिया है इनको म्यांमार के पॉल सीन टोआ को।
चैंपियंस ऑफ अर्थ पुरस्कार हर दो साल में दिए जाते हैं और इसमें पाँच मेन कैटेगरीज होती हैं और एक होता है लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड। तो सारी कैटेगरीज देख लीजिएगा, कोई भी पूछा जा सकता है। तो फ्रैंक बेनीमार्मा ये फिजी के प्रधानमंत्री, इनको पॉलिसी लीडरशिप के क्षेत्र में मिला है पुरस्कार, ठीक। मोदी जी के, मोदी जी को भी पुरस्कार मिल चुका है पॉलिसी लीडरशिप के क्षेत्र में 2018 में, ठीक। और याकाबो सवदोगो ये बुर्किना फासो कंट्री से हैं, इंस्पिरेशन और एक्शन के लिए इन्हें मिला है। निमांटे नेनकिमो इक्वाडोर से हैं, इंस्पिरेशन और एक्शन के लिए इन्हें मिला है। और डॉक्टर फेबियन लेन फेबियन लेंजर्ट्स जर्मनी से हैं, विज्ञान नवाचार के लिए इन्हें मिला है। और मिंडी लुबर, मिंडी लबर ये जो है एंटरप्रेन्योरशिप विजन के लिए मिला है इन्हें। और लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड मिला है इस साल प्रोफेसर रॉबर्ट डी बलार्ड को, रॉबर्ट डी बलार्ड। तो सारे रिसिपिएंट्स का नाम आप याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट इसका रख सकते हैं, एक बार ज़रूर दोहरा लीजिएगा, आ सकता है ये। उसके बाद इस्पात क्षेत्र में golden peacock environment management award, हम ये पहले भी बता चुके हैं आपको, लेकिन ये फाइनली दिया गया है सेल को, steel authority of India limited को इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा ये अवार्ड दिया गया है, golden peacock environment management award 2020 in steel sector. FIFA football के क्षेत्र में अपना ये बेस्ट प्लेयर अनाउंस करता है हर साल DECEMBER में। तो FIFA player of player of the year 2020 का टाइटल मिला है रॉबर्ट लेवांडोव्स्की बेस्ट को पुरुष में और लूसी ब्रॉन्ज को महिला में, महिला की कैटेगरी में ये है कुल मिलाकर के। तो हर बार लियोनेल मेसी कभी कभी जीत जाते थे, कभी कभी रोनाल्डो, इस बार ये दोनों ही नहीं है तो आपसे जो है ऑप्शन में कंफ्यूज करने के लिए रख सकते हैं। लियोनेल मेसी का नाम रख देंगे ए में, बी में रख देंगे क्रिस्टियानो रोनाल्डो का, और फिर सी में रखेंगे आ, इनका रॉबर्ट लेवांडोव्स्की को। तो ध्यान रखिएगा इस साल फीफा का अवार्ड इन्हें मिला है, ठीक। और महिला में किसे मिला है? लूसी ब्रॉन्ज को। लूसी ब्रॉन्ज जो FIFA player of the year का अवार्ड जीतने वाली पहली english महिला बन गई है, ठीक है। उसके बाद young champions of the earth पुरस्कार, young champions of the earth पुरस्कार विद्युत मोहन को मिला है। United Nations environment programme UNEP के द्वारा दिया जाता है ये अवार्ड। ध्यान रखिएगा 30 वर्ष से कम उम्र के सात उद्यमियों को दिया जाता है और अलग-अलग देशों में छह लोगों को मिला है, उनका नाम हमको याद रखना जरूरी नहीं है। विद्युत मोहन का नाम ध्यान रखिएगा, अच्छे से नाम ध्यान रखिएगा इनका, Vidyut Mohan, champions of the earth 2020 पुरस्कार। तो ये है विद्युत मोहन, आप इनकी पिक देख सकते हैं। विद्युत मोहन 29 साल के हैं और इनका जो फाउंडेशन है, इनका इस फाउंडेशन का नाम है तकाचार। ये क्या करता है बेसिकली, ये पराली वगैरह खरीद लेता है किसानों से और उसको कोकोनट के खोल, पराली वगैरह या फिर जो भी वेस्ट होता है जो किसान जला देते हैं अपने खेत में, जिससे उन वो उनको मतलब किसान जो है इन सब चीज़ों को निपटाने के लिए जला देते हैं, क्योंकि इनको लेके जाना किसी भी चीज़ में पैसे देने पड़ते हैं किसान को, तो यही पराली वाली समस्या आपको पता होगा। तो ये जितने भी ऐसी चीज़ें हैं जो जलाने से किसान पर्यावरण को नुकसान पहुँचा सकता है, वो उनको कुछ पैसे देकर खरीद लेते हैं और फिर उनसे बनाते हैं कुछ चीज़ें। ये तकाचार जो इनका फाउंडेशन है क्या करता है, किसानों से ले लेता है ये सब, उनकी पराली वगैरह, कोकोनट के खोल वगैरह, और उनसे वैल्यू एडेड एक्टिवेटेड कार्बन ये सब चीज़ें बना करके खुद भी इनकम जनरेट करते हैं और फार्मर्स की भी हेल्प करते हैं। तो इस वजह से इनको मिला है। इनके फाउंडेशन का नाम पूछा जा सकता है Takachar, T A K A C H A R, जो भी इनको इसका प्रोनाउंसिएशन होगा T A K A C H A R, इनके फाउंडेशन का नाम पूछा जा सकता है विद्युत मोहन के Takachar. Global visionary of sustainable business and peace, ये अवार्ड मिला है Indo Israel chamber of commerce के द्वारा रतन टाटा को। Ratan Tata global visionary of sustainable business and peace पुरस्कार रतन टाटा को। Pandit Deendayal Upadhyay telecom skill excellence पुरस्कार, ये श्रीनिवास कर्णम और प्रोफेसर सुब्रत कार को मिला है संयुक्त रूप से। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद जी ने पुरस्कार दिया उन्हें। Pandit Deendayal Upadhyay telecom skill excellence award 2020। ASSOCHAM enterprise of the century award, ASSOCHAM enterprise of the century award मिला है रतन टाटा को ही, एसोचैम के द्वारा दिया जाता है। तो रतन टाटा को दो अवार्ड मिले हैं इस महीने, ध्यान रखिएगा। ASSOCHAM enterprise of the century हो गया एक, और ये हो गया एक आपका global visionary of sustainable business and peace पुरस्कार। सर्वोच्च अमेरिकी सम्मान जो होता है the Legion of Merit, the Legion of Merit सर्वोच्च अमेरिकी पुरस्कार होता है, प्रधानमंत्री मोदी जी को मिला है 2020 का। डोनाल्ड ट्रंप ने ये दिया था, मोदी जी नहीं जा पाए थे कोविड नाइन्टीन की वजह से वहाँ पर, तो अमेरिका में जो इंडियन कॉन्सुलेट है, भारतीय राजदूत तरनजीत सिंह संधू, उन्होंने मोदी जी के बिहाफ पर व्हाइट हाउस में पुरस्कार रिसीव किया था 21 दिसंबर को, ठीक है। 2020 के यूनेस्को एशिया पैसिफिक अवार्ड्स 2020 में अवार्ड ऑफ मेरिट, यूनेस्को 2020 Asia Pacific region के पुरस्कार में अवार्ड ऑफ मेरिट पुरस्कार ये मिला है श्रीनगर के अमर सिंह कॉलेज को, अवार्ड ऑफ मेरिट पुरस्कार, ठीक है। कॉलेज को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए ये पुरस्कार मिला है, award of merit. Kamala Devi Chattopadhyay New India Foundation book prize ये मिला है अमित आहूजा को और जयराम रमेश को। अमित आहूजा की जो किताब है mobilising the mobilising a marginalised ethnic parties without ethnic movements, ये उनका कार्य है, उसके लिए मिला है। और जयराम रमेश ने लिखा है a chequered brilliance a many lives of V K Krishna Menon, इस किताब के लिए इन दोनों को मिला है ये Kamala Devi Chattopadhyay New India Foundation book prize 2020। CII ITC sustainability awards 2020 किससे मिला है?
एनटीपीसी को। एनटीपीसी को कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी डोमेन में प्रतिष्ठित C I I I T C sustainability awards 2020 में एक्सीलेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो सी आई ये C I I confederation of Indian industries और I T C limited जो है उनका ये संयुक्त रूप से पुरस्कार दिया जाता है I T C C I I sustainability award 2020। तो सी एस आर डोमेन में यानी कॉर्पोरेट सामाजिक दायित्व में इस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए एनटीपीसी लिमिटेड को ये पुरस्कार मिला है। कुल मिलाकर के ICC awards of the decade की घोषणा की गई है, मतलब 2020 खत्म हुआ यानी कि एक दशक खत्म हुआ, ठीक है, 2010 से 2020 तक एक दशक खत्म हुआ। तो इन 10 वर्षों में क्रिकेट के जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी हैं इनको सम्मानित करने के लिए अवार्ड अनाउंस किया है आईसीसी ने, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये साल भर पूछे जाने की संभावना है। तो इसमें कई सारी कैटेगरीज हैं, जैसे ICC spirit of the cricket award of the decade ये मिला है एम एस धोनी को। उसके बाद आईसीसी की सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर ओडीआई में यानी वनडे इंटरनेशनल में सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर का सर गारफील्ड सोबर्स अवार्ड ये मिला है विराट कोहली को। उसके बाद ICC men's one day cricketer of the year ये मिला है विराट कोहली को। उसके बाद ICC men's T twenty cricketer of the year मिला है राशिद खान को, ये अफगानिस्तान के स्पिनर हैं। और ICC men's test cricketer of the decade मिला है स्टीव स्मिथ को, ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर, पहले कप्तान भी थे। ICC men's associate cricketer of the decade का अवार्ड मिला है काइल कोजर को, ये स्कॉटलैंड से। एसोसिएट देश आपको पता होगा 10 रेगुलर देश होते हैं जो आईसीसी की टॉप 10 रैंकिंग में आते हैं, और उसके अलावा जो देश खेलते हैं आईसीसी से संबद्ध होकर क्रिकेट, उनको आईसीसी एसोसिएट कंट्रीज कहता है। उसके बाद दशक के आईसीसी महिला क्रिकेटर के लिए रोशल हियो फ्लिंट अवार्ड ये मिला है cricketer of the decade का रोशल हियो फ्लिंट पुरस्कार महिला अवार्ड्स में एलिस पेरी को। एलिस पेरी ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर काफ़ी फेमस रहती हैं। आईसीसी महिला क्रिकेटर, आईसीसी महिला one day cricketer of the decade भी एलिस पेरी को मिला है। आईसीसी टी ट्वेंटी महिला क्रिकेटर ऑफ द डिकेड मिला है एलिस पेरी को ही। और आईसीसी, आईसीसी महिला associate cricketer of the decade पुरस्कार ये कैथरीन ब्रॉयस को मिला है, ये स्कॉटलैंड की प्लेयर हैं। सारे अवार्ड्स एक बार देख लीजिएगा, मैचिंग में भी पूछा जा सकता है इनको। बुक्स एंड ऑथर देख लेते हैं। बुक्स एंड ऑथर में सबसे पहले future of regional cooperation in Asia and the Pacific, ये कंपाइलेशन बनाया है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, या फिर ये जो भी किताब है या फिर कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स और फिगर्स है, ये एशियन डेवलपमेंट बैंक का है, किसी एक पर्सन का नहीं है। Future of regional cooperation in Asia and Pacific. उसके बाद है forty years with Abdul Kalam untold stories, ये लिखा है डॉक्टर ए शिवतानु पिल्लई ने।
इस किताब को इनॉग्रेट किया था हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने और इसकी प्रस्तावना यानी इस पर जो प्रोलॉग है उसको लिखा है पूर्व दिवंगत राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने। Dharma decoding the epics of a meaningful life ये लिखा है अमीश त्रिपाठी ने। अमीश त्रिपाठी कई सारी ट्राइलॉजीज वगैरह लिखते हैं, लेकिन ये उनकी दूसरी नॉन फिक्शन बुक है Dharma decoding of epics of a meaningful life. Amish Tripathi ने अपनी सिस्टर भावना रॉय के साथ मिलकर के इसको लिखा है। The Shaurya unbound, the Shaurya unbound का english वर्जन और इसका हिंदी वर्जन यानी कि समुंदर समावे बूंद में ये पुस्तक है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने 13 दिसंबर को संसद हमले की 19वीं वर्षगांठ पर इस पुस्तक का विमोचन किया है। ठीक है, तो इस पुस्तक में क्या है, इस पुस्तक में वो सब चीज़ें बताई गई हैं जो हुई थी पार्लियामेंट अटैक 2001 में और उस पे, उस पर जो जान गंवाई थी हमारे लोगों ने, उनकी कहानियाँ इसमें शामिल हैं। इसको लिखा किसने है, कई लोगों ने मिलकर के लिखा है। नीतू डीआईजी सीआरपीएफ ने, बीएम दिनकरन ने लिखा है। ये को ऑथर्स हैं इस बुक के। ठीक है, तो संसद हमले में जो लोग शहीद हुए थे, ना सिर्फ उनकी वीरता की कहानी है बल्कि उनकी पर्सनल लाइफ्स को भी यहाँ पर टच किया गया है इस किताब में। इस किताब में समुंदर समावे बूंद में किताब का हिंदी नाम है और english नेम है the Shaurya unbound. उसके बाद पुस्तक अयोध्या, अयोध्या पुस्तक को लिखा है माधव भंडारी ने। आ, ओ मिजोरम, ओ मिजोरम नाम की पुस्तक लिखी है मिजोरम के governor Shri P S Sreedharan Pillai ने, श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई ने। कोविड 19 सभ्यता का संकट और समाधान यानी crisis of civilization and solutions, Covid 19 crisis of civilization and solutions लिखी है श्री कैलाश सत्यार्थी ने। कैलाश सत्यार्थी 2014 के Nobel prize winner, Nobel peace prize इन्होंने जीता था मलाला यूसुफजई के साथ, आपको याद होगा। ठीक है, तो इन्होंने लिखी है Covid 19 crisis of civilization and solutions. उसके बाद कोंकणी की की एक पुस्तक है, कोंकणी भाषा में लिखी गई है, सूत्र निविंदवाची सूत्र एक अनुभव, ये डॉक्टर रूपाचारी ने लिखी है, डॉक्टर रूपाचारी। इंपॉर्टेंट डे और डेट्स देख लेते हैं यहाँ से। विश्व एड्स दिवस होता है एक दिसंबर को, इस बार इसकी थीम थी ग्लोबल सॉलिडारिटी शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस होता है दो दिसंबर को। राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस होता है दो दिसंबर को, याद रखिएगा ये राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस। उसके बाद विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस दो दिसंबर को होता है। आ, तो ये तीनों ही दिवस दो दिसंबर को होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस तीन दिसंबर को होता है। भारतीय नौसेना दिवस चार दिसंबर को होता है। इस बार इसकी थीम थी Indian navy combat ready credible and cohesive. अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस इंटरनेशनल डे ऑफ बैंक्स होता है चार दिसंबर को। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस पाँच दिसंबर को होता है। मृदा दिवस होता है पाँच दिसंबर को ही। और अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन दिवस सात दिसंबर को होता है। इस बार इसकी थीम थी advancing innovation for global aviation development.
सशस्त्र सेना झंडा दिवस सात दिसंबर को, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस ये होता है नौ दिसंबर को, और इसका, इस बार इसकी थीम थी रिकवर विद इंटीग्रिटी। नरसंहार के शिकार और इसके पीड़ितों की गरिमा को चिन्हित करने के लिए या मनाने के लिए अपराध की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये नौ दिसंबर को होता है। विश्व मानवाधिकार दिवस दस दिसंबर को होता है, ध्यान रखिएगा, ये कई बार आ भी चुका है। Recover better stand up for human right इस बार इसकी थीम थी। Recover better stand up for human right. उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस ये बारह दिसंबर को, अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस बारह दिसंबर को, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर को, और विजय दिवस होता है कारगिल विजय दिवस, ये हम उनचासवां मना रहे हैं कारगिल कारगिल विजय दिवस इस बार सोलह दिसंबर को होता है। और अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस ये होता है अट्ठारह दिसंबर को, री इमेजिंग ह्यूमन मोबिलिटी इसकी थीम थी। अरबी भाषा दिवस 18 दिसंबर को, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस 20 दिसंबर को, राष्ट्रीय गणित दिवस रामानुजन जी के बर्थडे पर 22 दिसंबर को। हमने बताया था आपको कि रामानुजन रामानुजन जी के बर्थडे पर हम मनाते हैं एक दिवस, वो होता है नेशनल मैथमेटिक्स डे। और राष्ट्रीय किसान दिवस मनाते हैं हम लोग चौधरी चरण जी के बर्थडे पर 23 दिसंबर को। और राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस चौबीस दिसंबर को मनाते हैं, ये ओडिशा पीसीएस वाले पूछ चुके हैं एक बार। गुड गवर्नेंस डे ये एक बार पूछा जा चुका है। 25 दिसंबर को क्रिसमस के दिन हम मनाते हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस पर। डिफेंस में हम देख लेते हैं ब्रह्मोस मिसाइल के एंटी शिप संस्करण का सफल परीक्षण किया गया था। एंटी शिप संस्करण है या फिर हम कह सकते हैं कि ये ब्रह्मोस का नेवल वर्जन है। ये जो है आरओ मेंस में पूछा गया था। ये ब्रह्मोस का नेवल वर्जन था कि हवाई वर्जन था कि लैंड अटैक वर्जन था, ये क्वेश्चन हमसे डायरेक्टली आरओ मेंस पे पूछा था, तो ये आ चुका है वैसे। तो आप तो मतलब आपको पता लग गया कि कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ब्रह्मोस मिसाइल के एंटी शिप संस्करण का परीक्षण किया, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं नेवल वर्जन है ब्रह्मोस का ऑब्वियसली, ठीक है, क्योंकि इसने नेवी यानी कि समुद्र में जाकर अपने टारगेट को मार गिराया था, कुल मिलाकर समुद्र में चल रहे अपने टारगेट को मारा था। उसके बाद पैसेज एक्सरसाइज, पैसेज पैसेक्स देखिए कई सारी हुई हैं। पैसेक्स हमने जापान के साथ भी की, अमेरिका के साथ भी की, लेकिन इसमें ध्यान रखना है आपको कि कहाँ कहाँ पर। जैसे पैसेक्स ये हमने जो रशिया के साथ की है चार और पाँच दिसंबर को, ये हमने की है eastern eastern Indian ocean region में, ठीक है। प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तहत पहला जहाज हिमगिरी लॉन्च किया जा चुका है। हुगली रिवर पर इसको छोड़ दिया गया था। प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तहत पहला हिमगिरी जहाज लॉन्च किया गया है, ठीक है। उसके बाद देश में बनी interceptor boat C four five four को कोस्ट गार्ड में शामिल कर दिया गया है। लार्सन एंड ट्यूब्रो ने बनाया है इसको, ठीक है। उसके बाद इंडियन कोस्ट गार्ड के ओपीवी यानी ऑफशोर पेट्रोल वीजल सुजीत को कमीशन कर दिया गया है। तुमसे पूछ सकते हैं कि व्हाट इज सुजीत, सुजीत क्या है? तो सुजीत ये है एक ऑफशोर पेट्रोल वीजल। फाइव ओपीवी की सीरीज में दूसरा है सुजीत, ठीक है, और गोवा में इसको कमीशन किया गया। राजनाथ सिंह जी ने तीनों सेनाओं प्रमुखों को अत्याधुनिक तकनीक प्रणाली जो है सौंप दी है। तो ये तीन अत्याधुनिक तकनीकी प्रणाली अब हम हमारी सेनाओं को मिल चुकी हैं, ठीक है। जैसे बॉर्डर सर्विलांस सिस्टम ये मिला है, ये हमारी भारतीय सल, थल थल सेना यानी कि इंडियन आर्मी को मिला है, ठीक है, जो ज़मीन पर काम करते हैं, ठीक है। बॉर्डर सर्विलांस सिस्टम बॉस इसको बोला जा रहा है, बॉस मिला इंडियन आर्मी को। Indian maritime situational awareness system यानी इमसास, इमसास मिला है हमारी नेवी को। और अस्त्र एम के वन मिसाइल प्रणाली ये सौंपी गई हमारी इंडियन एयरफोर्स को, ठीक है। बाकी सब डिटेलिंग लिखी हुई है, आप इनका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। ये पूछ सकते हैं कि बताइए बॉस किससे संबंधित है, तो बॉस जो इंडियन आर्मी से संबंधित है। Indian maritime situational awareness system IMSAS किससे संबंधित है, ये इंडियन नेवी से संबंधित है। और अस्त्र एम के वन मिसाइल प्रणाली किससे संबंधित है, इंडियन एयरफोर्स से। हाइपरसोनिक विंड टनल का उद्घाटन किया गया हैदराबाद के तेलंगाना में। यह हाइपरसोनिक विंड टनल इतनी बड़ी और इतनी जो है फैसिलिटी वाली हमने बनाई है और हम कुल मिलाकर अमेरिका और रशिया के बाद तीसरे एकमात्र कंट्री बन गए हैं जिसके पास इतनी बड़ी और इतनी संचालित हाइपरसोनिक विंड टनल होगी, ये याद रखिएगा, ठीक है। स्टेट का नाम पूछ सकते हैं कि कहाँ पर हमने इसको बनाया है, हैदराबाद तेलंगाना में। तो hypersonic wind tunnel test facility ये हमारे पास आ चुकी है तेलंगाना में। भारत और वियतनाम की नौसेना ने पैसेक्स किया, ये पैसेक्स साउथ चाइना सी में हमने किया और इसमें हमारा भारतीय जहाज जो गया था उसका नाम है किल्टन। तो इसी मंथ हमने एक मिशन सागर तीन भी किया था। मिशन सागर तीन एक जो हम कह सकते हैं रेस्क्यू ऑपरेशन था। इसमें पंद्रह टन राहत सामग्री लेकर के आईएनएस किल्टन गया था। हो शी मिन सिटी वियतनाम के नारंग बंदरगाह भी गया था। तो उसके बाद ये पैसेक्स एक्सरसाइज हुई थी साउथ चाइना सी में। तो इसको भी याद रखिएगा, मिशन सागर तृतीय, मिशन सागर थर्ड एक बेसिकली कह सकते हैं मदद पहुंचाने वाला ऑपरेशन था जो हमने मदद पहुंचाई वियतनाम को। ऑबिचुरीज वैसे तो कई सारी DECEMBER में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट शामिल करेंगे, जैसे धर्मपाल गुलाटी का निधन हो गया था। एम डी एच मसाले के ओनर, उन्हें दालाजी महाशय जी कहते थे। महाशय महाशया दी हट्टी करके उनकी सबसे पहली शॉप थी मसालों की और उसी वजह से ये एम डी एच अस्तित्व में आया था। सुनील कोठारी ये वयोवृद्ध डांस हिस्टोरियन थे, इनको इनका निधन हो गया था। उसके बाद जॉन ह्यूबर ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलर थे, इनका निधन हो गया। स्कीम्स या फिर गवर्नमेंट अनाउंसमेंट में देखेंगे ए आई पी ए समिति का गठन किया गया केंद्र सरकार के द्वारा। ए आई पी ए का मतलब है वैश्विक समझौते के तहत लक्ष्यों को प्राप्त करने, आ, मतलब पेरिस समझौते के तहत हमको जो अपने लक्ष्य पूरे करने हैं उसके लिए एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है। सत्रह सदस्यीय समिति में तेरह प्रमुख मंत्रालयों के सदस्य होंगे और इसके इसके अध्यक्ष होंगे कौन, जो हमारे ministry of forest environment and climate change के जो सेक्रेटरी हैं आर पी गुप्ता, ये इसके सचिव होंगे, ठीक है। यानी पेरिस समझौते के पेरिस समझौते के तहत हम अपने ग्लोबल टारगेट्स को कैसे पूरा करेंगे, हमारे जो डिटरमाइंड टारगेट्स हैं उसको कैसे पूरा करेंगे, इस इसके बारे में जो है समीक्षा करने के लिए जो समिति होगी सत्रह सदस्यों की, उसकी अध्यक्षता करेंगे Ministry of Environment Forest and Climate Change के secretary R P Gupta. Directly पूछ सकते हैं कि पेरिस समझौते के तहत लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए जो समिति बनी है उसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? तो करेंगे R P Gupta, mister R P Gupta. और इस समिति के उपाध्यक्ष होंगे श्री रविशंकर प्रसाद, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर आ जाते हैं सहकार प्रज्ञा इनिशिएटिव, ये किसने लिया है? सहकार प्रज्ञा इनिशिएटिव केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने इसको लॉन्च किया था। इसका उद्देश्य, इसका ऑब्जेक्टिव है भारत में प्रशिक्षण कार्यक्रम के माध्यम से सहकारी क्षेत्र यानी कोऑपरेटिव सेक्टर की क्षमता बढ़ाने के लिए काम करना है। सहकारी, सहकार प्रज्ञा को कुल मिलाकर के ये है। ये National Cooperative Development Corporation NCDC की पहल है सहकार प्रज्ञा। एक उच्च स्तरीय कमेटी, हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा और इसका उद्देश्य है सुभाष चंद्र बोस की जब हम 2021 में 2022 में बेसिकली मना रहे होंगे 125वीं जयंती, तो उसको मनाने के उपलक्ष्य में जो भी कार्यक्रम होंगे उन, उनको देखने के लिए समिति बनाई गई है। इसकी अध्यक्षता करेंगे हमारे गृह मंत्री श्री अमित शाह। तो 23 जनवरी से जब उनका 124वां जन्मदिन होगा वहां से गतिविधियां चालू होती हुई तेईस तेईस जनवरी 2022 तक ये चलेगी, ठीक है। उसके बाद आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सेहत स्कीम, सेहत स्कीम जन, जम्मू कश्मीर के लिए लॉन्च किया प्रधानमंत्री मोदी जी ने। उद्देश्य है कश्मीर के सभी निवासियों को स्वास्थ्य बीमा कवरेज का विस्तार उपलब्ध करवाना। सेहत का फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा जा सकता है, social endeavour for health and telemedicine, ठीक है। स्पोर्ट्स current अफेयर देख लेते हैं। स्पोर्ट्स current अफेयर में सबसे पहले, सबसे पहला इवेंट है विराट कोहली के बाईस हज़ार अंतर्राष्ट्रीय रन, बाईस हज़ार रन कुल मिलाकर वो बना चुके हैं टेस्ट वनडे मिला के अपनी चार सौ बासठवीं पारी में। तो मतलब सबसे कम इनिंग खेलते हुए बाईस हज़ार रन हासिल करने का रिकॉर्ड उनके नाम है। तेंदुलकर ने चार सौ तिरानवे इनिंग्स ली थी, ब्रायन लारा ने पाँच सौ ग्यारह इनिंग्स ली थी, रिकी पॉन्टिंग ने पाँच सौ चौदह इनिंग्स ली थी, ठीक है। अब बहरीन ग्रैंड प्री किसने जीती है? Bahrain grand prix Lewis Hamilton ने जीती है, बस इतना आपको याद रखना है। Lewis Hamilton Bahrain grand prix. और सबसे तेज बारह हज़ार रन बनाने वाले भी विराट कोहली बने थे वनडे में। दो सौ बयालीसवीं इनिंग में उन्होंने जो है बारह हज़ार रन बना लिए और तीन सौवीं पारी में सचिन बना पाए थे बारह हज़ार। उसके बाद जेहान दारूवाला एफ टू रेस जीतने वाले सबसे पहले भारतीय बने हैं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। Sakhir grand prix F two race इन्होंने जीती थी बहरीन में जेहान दारूवाला ने, ये भारत के हैं। उसके बाद वर्ष 2021 के एशिया कप की मेज़बानी 2020 में आपको पता है एशिया कप ओडीआई वाले स्थगित कर दिए थे जो पाकिस्तान में होने वाले थे। एशिया कप अब जो मतलब ये स्थगित होने के बाद जून 2021 में होंगे, श्रीलंका में होगा ये। और जो पाकिस्तान की मेज़बानी छिन गई थी कोविड नाइन्टीन कारण, वो कंपनसेट की गई है 2022 के तहत। 2022 में जो एशिया कप होगा उसको होस्ट करेगा पाकिस्तान और जून 2021 में जो होगा उसको होस्ट करेगा श्रीलंका, ये यहाँ पर तय किया गया है। Sakhir grand prix F one race, Sakhir grand prix F one race जीती है सर्जियो पेरेज ने, सर्जियो पेरेज।
एफ़ टू की बात हो रही थी, Sakhir grand prix F two race जो जीती है पहले भारतीय ने, जेहान दारूवाला ने, लेकिन F one race Sergio Perez ने जीती, याद रखिएगा। एफ़ फिट इंडिया साइक्लोथॉन के दूसरे संस्करण का शुभारंभ किया जा चुका है, ठीक है। 25 दिनों का इवेंट है, 7 दिसंबर से 31 दिसंबर तक चलना था, यानी आज ये खत्म हो गया है। और 2020 का विश्व एथलीट ऑफ द ईयर खिताब, world athlete of the year पुरस्कार ये किसे मिला है? Swedish pole vaulter Mondo Duplantis को, ठीक है, और वेनेजुएला की ट्रिपल जंपर यूलिमर रोहास को, ठीक है। तो athlete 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 of the year male ये मोंडो डुप्लांटिस है, athlete of the year female Yulimar Rojas है, ठीक है। ये सारे अवार्ड कार्यक्रम वर्चुअली आयोजित किए जा रहे हैं, ध्यान रखिएगा। पार्थिव पटेल ने सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने का ये मतलब उद्घाटन कर दिया था कि वो अब नहीं खेलेंगे किसी भी तरीके से, test one day T twenty किसी में वो अब भारत का मैच नहीं खेलेंगे। उसके बाद 2023 इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स, 2023 में जो इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स होने वाले हैं, ये पहले तो मालदीव में होने थे, ठीक है, लेकिन मालदीव में कोविड नाइन्टीन के कारण रद्द कर दिया था। अब ये दोबारा कहाँ पर होंगे? ये होंगे मदागास्कर में। तो 2023 इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स कहाँ पर होंगे ये अगर पूछ ले तो मदागास्कर आप लगाइएगा, ठीक है, मदागास्कर। उसके बाद 2023 इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स की मेजबानी, हाँ ये हम देख चुके हैं। उसके बाद ब्रेक डांसिंग जो है अब ओलंपिक गेम्स में शामिल हो चुका है। ओलंपिक गेम्स जो होंगे 2024 वाला, जो 2024 वाला जो पेरिस ओलंपिक गेम्स होंगे, आपको पता है टोक्यो ओलंपिक होने वाले थे यहाँ पर 2020 में, लेकिन कोविड की वजह से हो नहीं पाए। तो 2024 में प्रस्तावित थे पेरिस ओलंपिक गेम्स, तो पेरिस ओलंपिक गेम्स अपने समय पर होंगे ऐसा अभी तक तो माना जा रहा है। तो 2024 पेरिस ओलंपिक गेम्स में ब्रेक डांसिंग शामिल कर दिया गया है। ब्रेक डांसिंग आपको पता होगा यहाँ पर भी लोग करते रहते हैं। तो ब्रेक डांसिंग पहले नहीं था, कोई भी ऐसा मतलब ये गेम नहीं माना जाता था। अब ये आएगा इसमें 2024 से, अब ये एक ऑफिशियल गेम के तौर पर आएगा 2024 समर ओलंपिक में, और इसका नाम ब्रेकिंग दिया गया है, याद रखिएगा। इसका नाम बदल दिया है, ये ब्रेक डांसिंग नहीं कहा जाएगा क्योंकि डांसिंग जैसा कोई गेम नहीं होता, ब्रेकिंग इसको नाम दिया गया है और पेरिस ओलंपिक 2020 में इसको खेला जाएगा। अबू धाबी ग्रैंड प्री 2020, Abu Dhabi grand prix 2020 ये जीती है मैक्स वर्स्टैपन ने, मैक्स वर्स्टैपन ने जीती है Abu Dhabi grand prix. ITF का डबल खिताब, आईटीएफ डबल्स में एक भारतीय ने जीता है, इस वजह से हम शामिल कर रहे हैं इसको, वरना डबल्स हम कभी पढ़ते नहीं, आपको पता है। आईटीएफ का ये डबल खिताब अंकिता रैना ने जीता था, मतलब अंकिता रैना ने ये अंकिता रैना और एकातारिन गौरदजेज की जोड़ी थी, जोड़ी थी ये, ठीक है। एकातारिन गौरगोडेज और अंकिता रैना की डबल जोड़ी ने जीत लिया था ये डबल्स आईटीएफ का, तो इस वजह से याद रखिएगा, दुबई में हुआ था ये।
एशियाई खेलों की मेजबानी 2030 और 2034 में कौन करेगा? एशियन गेम्स 2030 2034 के भी वेन्यू डिसाइड हो गए हैं। 2030 का जो एशियन गेम्स होगा वो कहाँ पर होगा? कतर की कैपिटल दोहा में, याद रखिएगा, क्योंकि ये पूछ लिए जाते हैं अक्सर एम पी में और वनडे एग्जाम्स में। इवन जो है यूपीपीसीएस भी पूछ सकता है कि बताइए 2034 का या 2030 का एशियन गेम्स कहाँ पर होगा। 2030 का होगा कतर में, मतलब कतर की कैपिटल दोहा में, और रियाद सऊदी अरब, सऊदी अरब की जो कैपिटल है रियाद, यहाँ पर होगा 2034 का। तो 2030 2034 के डिसाइड हो चुके हैं, ठीक है, आप याद रखिएगा इसको। साथ ही साथ जल्दी से हमको कमेंट करके बताइए कि 2026 का कहाँ पर होगा, बताइए 2026 का कहाँ पर होगा। पाकिस्तान के क्रिकेटर मोहम्मद आमिर ने संन्यास की घोषणा कर दी थी और मेंटल टॉर्चर उन्होंने कहा था उनको किया जा रहा है, इस वजह से अब वो नहीं खेलेंगे। हालाँकि बात सभी को पता है, मैच फिक्सिंग के आरोप में बाहर किया गया था चार साल के लिए, फिर वापसी उन्होंने की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से, फिर सब चीज़ें चली हैं। बैडमिंटन खिलाड़ी कू फुने, कू कू, फू कुने, फू कुने करके इनका नाम है, डोपिंग नियमों के उल्लंघन के कारण इनको जो है हटा दिया गया है, चार साल के लिए बैन कर दी, कर दिया गया इनको। ये मॉरिशस की प्लेयर हैं, ठीक है, केट जेसिका फू कुने इनका नाम है। टोक्यो ओलंपिक अब ये नहीं खेल पाएँगी क्योंकि इनको बैन कर दिया है अब चार साल के लिए। कोलोन जर्मनी में बॉक्सिंग विश्व कप हुआ था 2020 का, इसमें भारत को कितने मेडल्स मिले हैं हमको जानना जरूरी है। सबसे पहले तो टोटल नंबर आपको पता होना चाहिए, तीन स्वर्ण हमको मिले हैं इस विश्व कप में, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मिले हैं। किसको कितने मिले हैं नीचे लिखा हुआ है। गोल्ड जीता है अमित पंघाल ने, मनीषा मौन ने, सिमरनजीत कौर ने, और सिल्वर जीता है साक्षी चौधरी ने, सतीश कुमार ने, ब्रॉन्ज जीता है सोनिया लाठेर ने, पूजा रानी ने, गौरव सोलंकी ने और मोहम्मद हुसामुद्दीन ने, ठीक है। उसके बाद खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में चार स्वदेशी खेलों को शामिल करने की मंजूरी दी गई है। खेलो इंडिया गेम्स 2021 वाले हरियाणा के पंचकुला में हो गए, याद रखिएगा। जो चार गेम्स नए शामिल किए गए इसमें वो है गतका, कलियारी पट्टू या कलारिये पट्टू, थांगता और मल्लखंब। ये सारे हमारे जो है मतलब ये पारंपरिक खेल रहे हैं और इनको भी खेला जाएगा खेलो इंडिया गेम्स 2021 में। BBC sports personality of the year 2020 ये मिला है लुइस हैमिल्टन को। लुइस हैमिल्टन 2014 में बने थे BBC sports personality of the year और अब एक और बार 2020 में भी बन गए हैं BBC sports personality of the year. FIFA ने अंडर ट्वेंटी और अंडर सेवनटीन का वर्ल्ड कप कैंसिल कर दिया था। अंडर सेवनटीन अंडर ट्वेंटी विश्व कप ये होने वाला था पुरुषों का 2021 में, कोविड के कारण नहीं हो पाया है। तो कोविड के कारण अब ये कब होगा? पेरू में 2023 का फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप होगा और इंडोनेशिया में फीफा का अंडर 20 वर्ल्ड कप होगा। ये याद रख लीजिएगा, बस इतना ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मतलब पहले कहाँ पर होने वाला था ये इंपॉर्टेंट नहीं है अब, लेकिन अब कहाँ पर होगा इंपॉर्टेंट है। अंडर 20 वाला कहाँ पर? इंडोनेशिया में और दो हज़ार तेईस में ही होगा, और 2023 में अंडर 17 वाला कहाँ पर होगा? पेरू में, ठीक है।
टीम ऑफ द डिकेड चुनी गई थी आईसीसी के द्वारा, यानी कि दशक की सर्वश्रेष्ठ टीम। तो उसमें पूरे मतलब अलग अलग टीम से एक एक प्लेयर उठाए गए थे, उसमें धोनी को कप्तान बनाया गया, यानी धोनी जो है पूरे डिकेड यानी पूरे दशक की सर्वश्रेष्ठ टीम के कैप्टन बनाए गए थे। इस टीम में विराट कोहली को भी शामिल किया गया था, वैसे बुमराह को भी शामिल किया गया था। अब समिट्स देख लेते हैं यहाँ पर। समिट्स में इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई थी। इसका उद्घाटन किया था पीएम मोदी जी ने और इस बार इसकी थीम थी inclusive innovation smart secure sustainable. ठीक है, inclusive innovation smart secure sustainable. World economic forum 2021 की वार्षिक बैठक अब सिंगापुर शिफ्ट कर दी है, ये हमने आपको बताया था। पहले ये कहाँ पर होने वाली थी? ल्यूसर्न बर्गन स्टॉक स्विट्जरलैंड में होने वाली थी तेरह से सोलह मई 2021 को, लेकिन वहाँ पर कोविड के चलते अब इसको सिंगापुर में शिफ्ट कर दिया है। सिंगापुर में होगी अब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 की एनुअल मीटिंग। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय भारती महोत्सव, अंतर्राष्ट्रीय भारती महोत्सव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पीएम मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया। तमिलनाडु के प्रख्यात कवि पत्रकार महाकवि सुब्रमण्यम भारती की 138वीं जयंती के उपलक्ष्य में वनविल कल्चरल सेंटर ने इस महोत्सव का उद्घाटन किया था। अंतर्राष्ट्रीय भारती महोत्सव यानी सुब्रमण्यम भारती के नाम पर। उसके बाद पांचवा भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन यानी वाटर इम्पैक्ट समिट पांचवा ये हुआ था। हर साल जो है दिसंबर में हो रहा है लगातार पाँच साल से। इस साल दिल्ली में नहीं हुआ, ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ था। इस बार इसकी थीम थी Arth Ganga river conservation synchronise development. जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत जी ने इसका उद्घाटन किया था। उसके बाद नवा सतत पर्वत शिखर सम्मेलन 2020 ये उत्तराखंड के देहरादून में हुआ था 8 से 14 दिसंबर के बीच। ये इंटीग्रेटेड मॉन्यूमेंट इनिशिएटिव का एक प्रमुख वार्षिकी कार्यक्रम है और sustainable development forum of Uttarakhand की मेजबानी में आयोजित किया गया था। अगला सम्मेलन कहाँ पर होगा? ये होगा पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में। ठीक है, इसकी मेन थीम थी emerging pathways for building a resilient post COVID nineteen mountain economy, ये इसकी थीम थी। इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन यानी आई ओ आर ए के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की ये मीट हुई थी यू ए ई के चेयरमैनशिप में, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई थी यहाँ पर। ठीक है, ये आप याद रख सकते हैं। पांचवा वार्षिक वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन यानी fifth annual global technology summit, ये भी वर्चुअल माध्यम से हुई थी। इसका आयोजन विदेश मंत्रालय, भारत सरकार और कार्नेगी इंडिया के सहयोग से किया गया था और इस बार इसकी थीम थी प्रौद्योगिकी की भू राजनीति यानी जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी। ठीक है, geopolitics of technology. Sixth India Japan dialogue, ठीक है, इंडिया जापान संवाद कॉन्फ्रेंस ये हुआ था वर्चुअल माध्यम से, सिक्स्थ एडिशन था ये। उसके बाद भारत वियतनाम नेताओं की वर्चुअल समिट ये हुई थी, ये भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से।
तमाम मुद्दों पर चर्चा की गई थी भारत के मंत्रियों के द्वारा और जापान के मंत्रियों के द्वारा। रक्षा, वैज्ञानिक अनुसंधान, नवीकरणीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा, पेट्रो रसायन और कैंसर उपचार के क्षेत्रों में। मतलब सॉरी, ये जापान के साथ हमने किया था। भारत जापान नेताओं की वर्चुअल समिट हमने जापान बोल दिया था बीच में, वियतनाम के साथ हुआ था बेसिकली। आगे है बारहवां शिखर सम्मेलन, बारहवां ग्रह शिखर सम्मेलन जी आर आई एच ए, जिसका मतलब हो जाएगा green rating for integrated habitat assessment. बारहवीं ग्रह green rating for integrated habitat assessment summit का उद्घाटन वर्चुअल तौर पर हमारे उपराष्ट्रपति जी ने किया था, एम वेंकैया नायडू जी ने। शाश्वत नाम की एक पत्रिका इसमें लॉन्च की गई और तीस थर्टी स्टोरीज बियॉन्ड बिल्डिंग्स इस पुस्तक का विमोचन भी किया गया। ठीक है, दिल्ली में हुआ था वर्चुअल माध्यम से। रिपोर्ट्स और इंडेक्स पर आ जाएंगे हम लोग। सबसे पहली है यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स 2020। यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स 2020 आया है। अमेरिकी पर्यावरण संरक्षण एजेंसी जो है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी ईपीए इसको बोलते हैं। तो दुनिया के सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर जो है पार्टिकुलेट मैटर की सांद्रता के मामले में, तो इन्होंने रैंकिंग दी है। तो सबसे पहला रैंक इन्होंने दिया है लाहौर को, यानी कि लाहौर में पार्टिकुलेट मैटर बहुत ज़्यादा है। उसके बाद है दिल्ली, उसमें दो सौ उनतीस है parts per million particulate matter, और तीसरा है काठमांडू इनके हिसाब से। तो ये रैंकिंग ध्यान रखिएगा आप। उसके बाद ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 जो है institute for economic and peace ने जारी किया है। ये जारी करते हैं ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स, यानी कि जो सबसे ऊपर रहता है इस रैंकिंग में वही आतंकवाद से सबसे ज़्यादा प्रभावित देश है। जैसे आतंकवाद से सबसे ज़्यादा प्रभावित देश इन्होंने अफगानिस्तान को माना है, फिर इराक को माना है, फिर नाइजीरिया को माना है, फिर पाकिस्तान को माना है, आठवें पर इंडिया है। ठीक है, इंडिया का रैंक बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, आठवां है। और भारत का सबसे आतंकवाद प्रभावित क्षेत्र इन्होंने जम्मू कश्मीर को माना है, और दूसरा सबसे आतंकवाद प्रभावित या माओवाद प्रभावित क्षेत्र माना है छत्तीसगढ़ को। और भी रैंकिंग्स दी हैं। सबसे कम आतंकवाद प्रभावित देश कौन कौन से हैं, जैसे भूटान और कुछ 28 ऐसी कंट्रीज हैं जहाँ पर ये स्कोर आया है ज़ीरो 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 ज़ीरो, यानी कि आतंकवाद की कोई घटना कभी हुई नहीं यहाँ पर भूटान वगैरह में। 500 भारतीय कंपनियों की फॉर्च्यून रैंकिंग आ चुकी है। फॉर्च्यून इंडिया रैंकिंग जारी करती है, ये पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो सबसे ज़्यादा मतलब ये इन्होंने टॉप पर रखा है आर आई एल को, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को, फिर रखा है आई ओ सी को, फिर रखा है ओ एन जी सी को, और फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को। टॉप फाइव ज़रूर इनमें देख लीजिएगा, ये इनमें पूछ सकते हैं। फॉर्च्यून भारतीय कंपनियों की, भारतीय कंपनियों की फॉर्च्यून रैंकिंग, यानी टॉप की भारतीय कंपनी है फॉर्च्यून की रैंकिंग में रिलायंस। कोटक की सबसे अमीर महिलाओं की रैंकिंग जो है आती है कोटक महिंद्रा और हुरुन इंडिया की एक यूनिट है कोटक वेल्थ मैनेजमेंट, ये जारी करती है कि भारत में सबसे अमीर महिलाएं कौन सी हैं उनकी लिस्ट। तो सबसे पहला इन्होंने लिस्ट में स्थान दिया है रोशनी नादर मल्होत्रा को। रोशनी नादर मल्होत्रा एच सी एल टेक्नोलॉजीज़ की चेयरपर्सन है। दूसरा स्थान उन्होंने दिया है बायोकॉन लिमिटेड की अध्यक्षा को, जो है किरण मजूमदार शॉ, हालाँकि ये भारतीय मूल की हैं अमेरिकन विमेन। तीसरा स्थान है लीना गांधी तिवारी को, ये यूएसवी लिमिटेड की अध्यक्षा हैं। तो तीन ये टॉप जो कोटक की ये रिचेस्ट वुमेन की लिस्ट में है, इन, इनमें टॉप थ्री ज़रूर याद रख लीजिएगा, ठीक है। भारत के सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन की लिस्ट आ गई है, दिसंबर में पिछली बार भी आई थी, इस बार भी आ गई है। तो टॉप पर है यहाँ पर मणिपुर का थौबल डिस्ट्रिक्ट में जो नोंगपोई नोंगपोक सिमकई थाना है वो है टॉप पर। तमिलनाडु का सलेम शहर में सूरमंगलम पुलिस स्टेशन टॉप पर है। अरुणाचल प्रदेश का खरसांग थाना चांगलांग में टॉप पर है। और छत्तीसगढ़ में झिलमिल झिलमिल थाना जो सूरजपुर नाम के डिस्ट्रिक्ट में टॉप पर है। यूपी का भी एक थाना यहाँ पर जो है आया है आठवें स्थान पर, ठीक है। उस थाने का नाम आप हमको कमेंट करके बताइए क्या नाम है उसका। अगर आपको नहीं आएगा तो हम रिप्लाई करेंगे आपको कमेंट में। अब बताइए कि आठवें नंबर पर इस 2020 के टॉप टेन पुलिस स्टेशन की रैंकिंग में किस जिले का कौन सा थाना आया है उत्तर प्रदेश का, बताइए कमेंट करके। और किन पैरामीटर्स पर इनको रैंकिंग दी गई है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी कि 2021 का क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स आ चुका है। क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के साथ स्वयंसेवी संस्था जर्मन वॉच और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट जर्मनी के द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया जाता है। शीर्ष दस में पहला, दूसरा और तीसरा स्थान कोई भी देश हासिल नहीं कर सका है। चौथे पर स्वीडन है, पांचवें पर यूके है, छठे पर डेनमार्क है, सातवें पर मोरक्को, आठवें पर नॉर्वे और नौवें पर चिली और दसवें पर भारत है। भारत दसवें पर है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। टॉप टेन में भारत आ चुका है, मतलब क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस अब भारत की अच्छी हो रही है। उसके बाद फोर्ब्स 2020 की लिस्ट आ गई है। फोर्ब्स 2020 की विश्व की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट आ गई है। उसमें टॉप पर तीन चार साल से लगातार एंजेला मार्केल हैं, चांसलर हैं जर्मनी की। उसके बाद क्रिस्टीन लगार्ड हैं, यूरोपियन सेंट्रल बैंक की अध्यक्ष। उसके बाद कमला हैरिस, उसके बाद Ursula von der Leyen, Melinda Gates और उसके बाद शेख हसीना वाजिद, निर्मला सीतारमण जी इसमें इकतालीसवें स्थान पर है, जरूर ध्यान रख लीजिएगा। और किरण मजूमदार शॉ अड़सठवें स्थान पर है। सोनू सूद ने वर्ष 2020 में विश्व की जो 50 एशियन सेलिब्रिटीज़ की लिस्ट आई है उसमें टॉप किया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टॉप 50 एशियन सेलिब्रिटीज़ की जो लिस्ट है, यूके का एक आई न्यूज़पेपर है, ठीक है, ईस्टर्न आई करके एक न्यूज़पेपर है, उन्होंने एक लिस्ट जारी की है Asian top 50 Asian celebrities. उसमें टॉप पर उन्होंने सोनू सूद को रखा है, फिर लिली सिंह को रखा है जो भारतीय मूल की कैनेडियन यूट्यूबर हैं, उसके बाद अरमान मलिक को इन्होंने रखा है, और उसके बाद प्रियंका चोपड़ा को रखा है, और फिर रखा है तेलुगु एक्टर प्रभास को।
मानव विकास सूचकांक 2020 आ चुका है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ एक सौ नवासी कंट्रीज़ को ये रैंकिंग देते हैं। तो इनमें टॉप और इम्पोर्टेंट जो एशियन कंट्रीज़ है उनका सबका हमने नाम शामिल कर लिया है। एचडीआई सबसे अच्छा इनके हिसाब से नॉर्वे का है, ठीक है। दूसरे पर संयुक्त रूप से आयरलैंड और स्विट्ज़रलैंड है, तीसरे पर रशिया है, चौथे पर ब्राज़ील है, पिचासीवें पर चाइना है। यहाँ पर थोड़ा हमने देखा नहीं, एक्चुअली बावनवें पर रशिया है और चौरासीवें पर ब्राज़ील है, पिचासी पर चाइना है। दक्षिण अफ्रीका 114 पर है और भारत जो है एक सौ इकतीसवें पर है। भारत की रैंकिंग जरूर ध्यान रख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। हमारे पड़ोसी देशों में बांग्लादेश 133 पर, 142 पर नेपाल और एक सौ चौवन पर पाकिस्तान। 2020 की सबसे अधिक कमाई करने वाली सेलिब्रिटीज़ की लिस्ट में ये फोर्ब्स मैगजीन ने निकाला है। इसमें काइली जेनर सबसे पहले हैं, फिर कान्ये वेस्ट हैं और रोजर फेडरर हैं, फिर क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं, टायलर पेरी है, हावर्ड स्टर्न, लेब्रॉन जेम्स और ड्वेन जॉनसन, ठीक है, ये लोग हैं। टॉप पर जरूर जो है याद रखिएगा काइली जेनर। उसके बाद ये मानव स्वतंत्रता सूचकांक भी आ चुका है, यानी कि ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 टॉप पर यहाँ पर है न्यूजीलैंड, सेकंड पर स्विट्जरलैंड, थर्ड पर हांगकांग, सेवनटीन पर संयुक्त रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम है, सत्रहवें पर, बानवे पर नेपाल है, 111 पर भारत है। तो भारत की रैंक कितनी है ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स में? 112, याद रखिएगा। हमारे पड़ोसी देशों में पाकिस्तान 140 पर और बाकी यहाँ पर ख़राब देशों की भी लिस्ट दी हुई है। ख़राब देशों की लिस्ट में अगर हम देखें तो सूडान 161 पर और एक सौ बासठ पर सीरिया। भारत में तेंदुओं की स्थिति रिपोर्ट आ चुकी है, status of leopards in India 2018 report आ चुकी है। इसमें चार साल का डेटा लिया गया है, 2014 से हुई गणना और 2018 तक इसमें बताई गई है। 2014 में बाघों ये सॉरी तेंदुओं की गणना थी 7,910 और अब हो चुकी है 2018 तक हो चुकी है इस रिपोर्ट के हिसाब से बारह हज़ार आठ सौ बावन। दो दो ये नंबर्स ज़रूर याद रखिएगा, पूछे जा सकते हैं। तेंदुओं की संख्या में चार साल में 2014 से 2018 के बीच 60 परसेंट बढ़ोतरी हुई है। गणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा तेंदुए हैं, फिर हैं तेंदुए तेंदुओं की संख्या के मामले में सेकंड पर है कर्नाटक और तीसरे पर है महाराष्ट्र। तो टॉप थ्री लिपोर्ट्स की जनसंख्या के मामले में ये तीन स्टेट हैं, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र। और 2018 तक संख्या कितनी पहुंच गई है? बारह आठ सौ बावन, ये याद रखिएगा। B F S I movers और शेकर्स रिपोर्ट आ चुकी है और इसमें देश के 100 बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज बीमा कंपनीज को इसमें शामिल किया जाता है। तो इसमें टॉप पर है H D F C bank top hundred में, फिर है आई सी सी आई बैंक, फिर है S B I. Top three ये हैं और टॉप थ्री ही हमको इसमें पढ़ने हैं बस, ठीक है।
current affairs को mcq फॉर्म में देखेंगे और यहाँ पर वो वाले न्यूज़ इवेंट्स भी कवर कर लिए जाएँगे जो किसी भी सेक्शन में फिट नहीं हो सकते थे। पहला यहाँ पर सवाल है, पहला कथन है कि मोटर वाहन अधिनियम 1988 को मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा अमेंड कर दिया है और इसमें एग्रीगेट शब्द की डेफिनेशन को शामिल किया गया है, ये सही है। उसके बाद है यहाँ पर कि यूनाइटेड किंगडम ने गूगल और फेसबुक की मोनोपोली पर अंकुश लगाने के लिए नई कॉम्पिटिटिव रूल्स यहाँ पर लाने वाले हैं, ठीक है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है, दोनों ही न्यूज़ सही है, आंसर हो जाएगा हमारा option number C, both correct है यहाँ पर सी। किस राज्य के विधानसभा के सदस्य और सेवानिवृत्त आईपीएस अधिकारी लाल दोहमा को विधानसभा से हटा दिया है? तो किस राज्य ने हटाया है? ये हटाया है मिजोरम ने, ऑप्शन नंबर बी मिजोरम। उसके बाद श्रीलंका इकोनॉमिक सम्मेलन सम्मेलन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है कि 1 दिसंबर 2020 को श्रीलंका इकोनॉमिक सम्मेलन हुआ, सही है। उसके बाद है कि president of Sri Lanka his excellency Gotabaya Rajapaksa ने इसका जो है कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन किया, सही, अध्यक्षता की। निर्मला सीतारमण जी भारत की तरफ से वर्चुअल माध्यम से इस सम्मेलन में शामिल हुई, ये भी सही। और इसकी थीम थी road map for take off. तो सारे स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं। श्रीलंका इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस के बारे में आंसर हो जाएगा D, all of the above. Dry swab RTPCR विधि के बारे में कौन सा सही है? Indian council of medical research ने अप्रूव किया इसको ड्राई स्वैब टेक्निक को और मेथड को डेवलप किया है C S I R centre for cellular and molecular biology Hyderabad ने। दोनों सही है, आंसर हो जाएगा इसमें वन और टू दोनों। दिल्ली चलो भारत में किसान श्रेणी के लोगों द्वारा किए जा रहे प्रदर्शन का नाम है, ठीक है, सब लोग दिल्ली की तरफ जा रहे थे। वाराणसी के खजूरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वाराणसी प्रयागराज एन एच नाइनटीन छः लेन चौड़ी सड़क का लोकार्पण किया था, ये भी सही है। और इसकी पिक वगैरह भी हमने शेयर की थी टेलीग्राम में। और ट्विटर पर एक फ्लीट वाला ऑप्शन होता है, वहाँ पर मैं शेयर करता रहता हूँ। ट्विटर पर अगर आप स्टडी फॉर civil services को ज्वाइन कर लेंगे तो जिस दिन ये न्यूज़ इवेंट होता है उसी दिन आपको वहाँ पर मिल जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान केंद्र सरकार ने आठ श्रेणियों पर कितनी राशि तक के ब्याज माफ करने का निर्णय लिया? ध्यान रखिएगा, ब्याज की राशि यहाँ पर पूछी जा रही है, मूलधन की नहीं। तो यहाँ पर इन आठ सेक्टर्स में दो करोड़ रुपए तक का ब्याज सरकार माफ करेगी कोविड नाइन्टीन कारण। Option number D, two crore rupees. हाल ही में प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव को किस विश्वविद्यालय का कुलपति बनाया गया है? चांसलर यहाँ पर बनाया गया है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा कथन यहाँ पर गलत है? पहला तो सही है कि दो दिसंबर को पूरे भारत में नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे मनाते हैं, ये सही है। उसके बाद है कि मेन पर्पस इसका अवेयरनेस क्रिएट करना, और प्रदूषण नियंत्रण के प्रति जागरूकता फैलाना, प्रदूषण रोकने के लिए प्रयास करना, ये दोनों सही हो गए। थर्ड वाला कह रहा है कि नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे जो है हम उन्नीस सौ चौरासी से मनाते आ रहे हैं। तो तीनों ही यहाँ पर सही है, वन टू थ्री, कोई भी यहाँ पर गलत नहीं है। तो यहाँ पर हो जाएगा नन ऑफ the above, यानी कोई भी गलत नहीं है, यानी कि तीनों सही है, तीनों ही सही है यहाँ पर। Giant metre wave radio telescope के बारे में यहाँ पर निम्नलिखित तथ्यों पर विचार करना है। पहला है कि giant metre wave radio telescope observatory Pune में लोकेटेड है, महाराष्ट्र में, सही। उसके बाद है Tata Institute of Fundamental Research T F T I F R National Centre for Radio Astrophysics के द्वारा इसको रन किया जा रहा है। जी एम आर टी जो है थर्ड फैसिलिटी है इंडिया में जिसको माइलस्टोन स्टेटस मिला है सी वी रमन और जे सी बोस के वर्क के बाद। तो ये काफ़ी चर्चा में रहा था। साइंस current affair में डी है इसका आंसर, सारे स्टेटमेंट सही है। भारतीय नौसेना ने किस देश की रक्षा कंपनी से दो M Q nine B Guardian drone को एक साल के लिए लीज पर लिया है? तो इंडियन नेवी ने लीज पर M Q nine B Sea Guardian drone को लीज पर लिया है, आ, अमेरिका से लिया है, ऑप्शन नंबर बी। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है? हाल ही में खबरों में रहने वाला seven three seven max Boeing company का एयरलाइनर है, ठीक है, ये सही है। उसके बाद है कि जनरल परमजीत सिंह को जो है first deputy chief of army strategy के लिए बनाया गया है, रणनीतिक रणनीतिक उप प्रमुख बनाया गया है इनको जनरल परमजीत सिंह को भारत सरकार द्वारा, सही है। अदार पूनावाला को सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के जो है सीईओ, इनको Asian of the year award मिला है, सही है। तीनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी। द्वारे सरकार के बारे में कौन सा जो है करेक्ट है आपको बताना है। पहला लिखा हुआ है कि ये महाराष्ट्र की स्कीम है, ये वाला हो जाएगा रॉन्ग, ये गलत है। उसके बाद है कि ये कैंपेन शुरू हुआ था एक DECEMBER 2020 से 30 जनवरी तक चलेगा और इसकी कैंपेन की थीम जो है जे देखाने सरकार आशे आपनार दुआरे सरकार, तो बंगाली में है तो ऑब्वियसली वेस्ट बंगाल की स्कीम रहेगी। हमको इसमें पूछा करेक्ट कौन सा है तो two and three only, option number C. US air quality index के अनुसार सबसे प्रदूषित शहर पार्टिकुलेट मैटर के मामले में कौन सा है? तो लाहौर है, ऑप्शन नंबर सी। एड्स दिवस हर साल जो है एक DECEMBER को हम मनाते हैं, सही है। ग्लोबल सॉलिडारिटी शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी इस बार की थीम है, ये भी सही है। लेकिन क्या हम इसको 1990 से मनाते आ रहे हैं? नहीं, हम इसको मना रहे हैं 1988 से, तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा। 1988 से हम लोग मना रहे हैं, तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा one and two only, option number B, one and two only. सबसे प्राचीन ऐतिहासिक स्मारक पेत्रोदेव डेसियन फोर्ट्रेस किस देश का एक प्रसिद्ध पुरातत्व स्थल है? यह है रोमानिया का, ऑप्शन नंबर सी, रोमानिया। इसमें बताना है कौन सा करेक्ट है। पहला वाला तो करेक्ट है, हमने एग्रीमेंट वाले सेक्शन में देखा हुआ है। उसके बाद देखिए दो DECEMBER को इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने इंडिया का पहला hundred octane petrol X P hundred premium vehicles के लिए लॉन्च किया है। दोनों सही है, आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर D, all of the above, सारे करेक्ट है, one and two both correct. निम्नलिखित में से कौन सा देश प्रयोगशाला में मांस बिक्री की मंजूरी देने वाला पहला देश बन गया है, बताना है। तो मांस बिक्री को मंजूर किया है, मतलब ये लेबोरेटरी में बने हुए मीट को बेचने के लिए मंजूर किया है सिंगापुर ने, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद भारत और एशियाई विकास बैंक यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने पश्चिम बंगाल राज्य में वित्तीय प्रबंध प्रक्रियाओं में सुधार के लिए कितने रुपए के ऋण का पर हस्ताक्षर किए, ऋण समझौते पर? 50 मिलियन यूएस डॉलर्स का किया है ये। वर्की फाउंडेशन का ग्लोबल टीचर अवार्ड किसे मिला है? ये मिला है रंजीत सिंह दिसाले को, ये है महाराष्ट्र से। विश्व मृदा दिवस के बारे में करेक्ट कौन सा है? पहला करेक्ट है, थीम भी करेक्ट दी हुई है, ठीक। थर्ड वाला इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये जो है 2014 से बनाया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर लिखा है 2002, तो ये वाला हो गया रॉन्ग। हमको बताना है कौन सा करेक्ट है, तो हो जाएगा one and two only, option number C. कौन सा कथन सही है? अग्रणी स्पेस स्टार्टअप पिक्सल ने भारत के पहले निजी रिमोट सेंसिंग उपग्रह को लॉन्च करने के लिए न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के साथ एक समझौता किया है, ये सही है। उसके बाद 6 दिसंबर को किबिको कांडी जो केन्या के हैं, इन्होंने हाफ मैराथन जीता था, ये भी करेक्ट है। स्पेन में हाफ मैराथन जीता। और मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग ने गाइडलाइंस इशू की हैं प्राइवेट सैटेलाइट चैनल को किसके लिए? ऑनलाइन सट्टेबाजी के लिए, ऑनलाइन बैटिंग के, के ऊपर गाइडलाइंस जारी किए हैं। यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी, सारे स्टेटमेंट सही हैं। और ये फर्स्ट वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे इंडिविजुअल क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसमें बताना है कि इन्फोसिस कंपनी ने हाल ही में कितने क्षेत्रों में इन्फोसिस अवार्ड प्रदान किया है। इन्फोसिस अवार्ड जो है छः क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है और उनके नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। टाइम्स का kid of the year award जो है किससे मिला है? गीतांजलि राव को, गीतांजलि राव। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है हमको बताना है। हाल ही में भारत ने संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ बौद्धिक संपदा सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इसने दिसंबर 2022 से जून 2023 के बीच 30 उपग्रहों के समूह को लॉन्च करने की योजना की घोषणा की है। सही है, ये न्यूज़ में आया था। प्रकाश सिंह बादल ने यहाँ पर रिटर्न कर दिया था अपना पद्म भूषण, खाली अवार्ड लौटाया था, राशि नहीं लौटाई थी। तो इसमें आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, नन ऑफ दिस, यानी तीनों के तीनों सही है स्टेटमेंट, तो गलत कोई नहीं है, तीनों सही है, ये भी सही, ये भी और ये भी। ये वाला इसमें बताना है कौन सा कथन सही है। ईरानी राष्ट्रपति हसन रूहानी ने संसद द्वारा अनुमोदित यूरेनियम संवर्धन को मजबूत करने वाला विधेयक खारिज कर दिया था, ये न्यूज़ में आया था, सही। उसके बाद है कि यूएस के हाउस ने एक बिल पास किया है मार्टिन लूथर किंग और महात्मा गांधी की विरासत को प्रमोट किया जाएगा, तो दोनों सही है, आंसर हो जाएगा इसमें हमारा C, both one and two correct.
राजस्व खुफिया निदेशालय का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है चार दिसंबर को, फोर दिसंबर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, ये बताना है। मध्य प्रदेश के ओरछा और ग्वालियर को यूनेस्को की विश्व धरोहर शहरों की सूची में शामिल कर लिया गया है, करेक्ट है ये। और दो नए जू बनेंगे, राजगीर जू सफारी बिहार और अशफाक उल्ला खान जूलॉजिकल पार्क उत्तर प्रदेश में। इनको आ, मतलब ये जो है जू, ये हैं तो पहले से, लेकिन इनको सेंट्रल गवर्नमेंट का रिकग्निशन मिला है हाल में, ठीक है, ये दोनों सही है। उसके बाद है कि हमको बताना है कि council for cultural relations of India ने अभी global understanding of India project launch किया है, ठीक है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें डी, यानी कि तीनों ही स्टेटमेंट सही है, कोई गलत नहीं है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा जानकारी दी गई थी कि ग्वालियर और ओरछा इन दोनों को आ, शामिल कर लिया है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सिटीज़ की लिस्ट में, उसके अर्बन लैंडस्केप सिटी प्रोग्राम के तहत, यूनेस्को के अर्बन लैंडस्केप सिटी प्रोग्राम के तहत इनको शामिल कर लिया गया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले M P P C S exam के लिए। निम्नलिखित कथन में से कौन सा सही है? अमेरिका के नवनिर्वाचित नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारतीय अमेरिकी यानी भारतीय मूल के अमेरिकी पर्सन डॉक्टर विवेक मूर्ति को सर्जन जनरल बनाया था। इंपॉर्टेंट पोस्ट मिली है इनको, पूछा जा सकता है। और द नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने ओडिशा गवर्नमेंट को डायरेक्ट किया था कि एक एक्शन प्लान बनाए चौदह हाथी गलियारों यानी कि फोर्टीन एलिफेंट कॉरिडोर के लिए, ठीक है, तीन महीने के अंदर। विश्व धरोहर पर आईयूसीएन की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार भारत के पश्चिमी घाट क्षेत्र की स्थिति बहुत चिंताजनक है, तो ये भी ऑब्जर्व किया गया था। आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे के सारे कथन सही है। माइक्रोसॉफ्ट इंडिया और नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने माइक्रोसॉफ्ट इमेजिन कप 2021 के भारतीय संस्करण के लिए साझेदारी की है और हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने लॉटरी जैसी चीज़ों पर जीएसटी को बरकरार रखा है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें सी, बोथ करेक्ट। हमको बताना है कि हाल ही में बासन चार द्वीप चर्चा में रहा था, ये कहाँ पर है? तो ये है बांग्लादेश का, ऑप्शन नंबर सी। इसमें हमको बताना है आरबीआई की दिसंबर 2020 की मॉनेटरी पॉलिसी समिति की बैठक के बाद अपरिवर्तित रेपो दर और रिवर्स रेपो दर कितनी है, यानी कि अनचेंज रखी गई थी, लेकिन फिर भी आपको बताना है इसमें। तो रेपो रेट रही थी अनचेंज फोर परसेंट पे और रिवर्स रेपो रही थी three point three five percent पे। कभी कभी ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, बीईओ पेपर पूछ लिया गया था और लोग चौंक गए थे एकदम से कि अब ये भी याद करना पड़ेगा। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक के बारे में आपने देखा इंडेक्स में इंडिया को दसवीं रैंक मिल चुकी है इसमें। स्वीडन जो है चौथे नंबर पर था क्योंकि ये फर्स्ट तीन कोई नहीं थे। और climate change performance index publish किया जाता है German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क के द्वारा। तो तीनों ही सही है, आंसर हो जाएगा इसमें ऑल ऑफ द अबव.
हाल ही में भारत सरकार ने किस संस्थान के दूसरे कैंपस का नाम बदलकर एम एस गोलवलकर के नाम पर रखने का निर्णय लिया था? तो इसमें Rajiv Gandhi centre for biotechnology Thiruvananthapuram का नाम बदल दिया गया था एम एस गोलवलकर के नाम पर। काफ़ी बवाल हुआ था इसमें। पिनराई विजयन ने लेटर लिखा था यहाँ पर कि ये नाम ना रखा जाए और कोई नाम रख दिया जाए। ये दो क्वेश्चन है स्पोर्ट्स रिलेटेड, आसानी से आप कर सकते हैं। एशिया कप 2021 की मेजबानी मिली मिली है श्रीलंका को और इसमें Sakhir grand prix formula two पहली बार किसी इंडियन ड्राइवर ने फार्मूला टू रेस जीती है। उनका नाम क्या है? उनका नाम है जेहान दारूवाला। ए। हाल ही में किस देश के द्वारा पहली बार कृत्रिम सूर्य परमाणु संलयन रिएक्टर यानी H L two M tokamak reactor, जिसको वो लोग आर्टिफिशियल सन भी बोलते हैं, इसका सफलतापूर्वक संचालन किसने किया है? चाइना ने किया है। उसके बाद नीति आयोग की एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स यानी आकांक्षात्मक आकांक्षी जिलों की अक्टूबर रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला ममित जिला किस राज्य में है? ये है मिजोरम में, ऑप्शन नंबर बी। सात दिसंबर को पीएम मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किस मेट्रो परियोजना के निर्माण कार्य का ये इनॉग्रेशन किया था? आगरा मेट्रो का, ऑप्शन नंबर बी, आगरा। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने सेना के रिटायर्ड जनरल लॉयड ऑस्टिन को रक्षा सचिव के रूप में नामित किया था, ये सही है। उसके बाद वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 जो है ये प्रस्तावित है सिंगापुर में, हमने अभी देखा स्विट्जरलैंड में नहीं है, तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद है कि फिच रेटिंग के अनुसार DECEMBER 2020 में जो फिच रेटिंग आई है, इंडिया की जीडीपी माइनस नाइन पॉइंट फोर परसेंट की रहेगी करंट फाइनेंशियल ईयर में, तो ये भी सही है। आंसर हमारा हो जाएगा इसमें, इस पर पूछा है कौन सा इनकरेक्ट है, तो सेकंड ओनली इनकरेक्ट है, बाकी वन एंड थ्री करेक्ट है। 9 DECEMBER 2020 को कर्नाटक विधानसभा ने कर्नाटक गौहत्या रोकथाम और मवेशी संरक्षण विधेयक पारित किया है, ठीक है, ये सही है। उसके बाद है कि रिजर्व बैंक ने हाल ही में अभी महाराष्ट्र के एक कराड़ जन सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। आरबीआई से रिलेटेड न्यूज़ पहुंचता है बहुत यूपीपीसीएस, तो इसमें दोनों सही है, आंसर हो जाएगा C, one and two both correct. केंद्र सरकार ने जीएसटी जीएसटी सिस्टम के तहत छोटे करदाताओं के लिए त्रैमासिक रिटर्न फाइलिंग और मासिक कर भुगतान योजना शुरू की है। इस योजना के तहत पिछले वित्त वर्ष में कुल कितने रुपए तक के वार्षिक कारोबार करने वाले करदाता इस स्कीम के लिए एलिजिबल होंगे? तो एलिजिबिलिटी है इसकी पाँच करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर बी। चाइना और नेपाल ने माउंट एवरेस्ट की संशोधित ऊंचाई जो है कितनी घोषित घोषित की है ये बताना है। तो अभी तक हमने पढ़ा है अपनी एनसीईआरटी बुक्स में अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर, ये हो जाएगी अट्ठासी सौ अड़तालीस दशमलव छः आठ मीटर हो जाएगी सी। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क संयुक्त राष्ट्र के तहत काम करता है। इसका मुख्यालय कहाँ है ये हमने पूछा है, इसका आंसर आप हमको कमेंट करके बताएंगे और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बहुत करेक्ट। एक DECEMBER 2020 को सिक्स्थ ब्रिक्स युवा शिखर सम्मेलन वर्चुअल माध्यम से आयोजित हुआ था और इस सम्मेलन में केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री किरण रिजिजू ने भाग लिया था वर्चुअल माध्यम से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। कौन सा कथन यहाँ पर गलत है? उत्तर प्रदेश के जेवर में जो एयरपोर्ट बन रहा है इसका नाम रखा जाएगा द नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है। और भारत सरकार ने हाल ही में योग को प्रतिस्पर्धी खेल के रूप में मान्यता दी है, कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट अब ये हो जाएगा, सही है। और इसरो ने अपना P S L V C fifty one launch किया है। ये पहला इसरो का व्हीकल होगा जो केवल और केवल प्राइवेट सैटेलाइट्स को लॉन्च करेगा, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, none of the above, क्योंकि तीनों स्टेटमेंट सही है, डी। अब इसमें बताना है हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस विश्वविद्यालय की स्थापना दिवस को चिन्हित करने के लिए या मनाने के लिए या याद करने के लिए सौ रुपए के स्मारक सिक्के और डाक टिकट का अनावरण किया। तो सौ रुपए का सिक्का और डाक टिकट जारी किया गया लखनऊ यूनिवर्सिटी के सौ साल पूरे होने के लिए। ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित कथन में से कौन सा गलत है ये बताना है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अनुसार शंघाई दुनिया में सबसे जुड़ा हुआ शहर बन गया है। वर्ल्ड्स मोस्ट कनेक्टेड सिटी बताया है world transport international air transport association ने शंघाई को मोस्ट कनेक्टेड सिटी, ये सही है। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मिशन कोविड सुरक्षा ये शुरू किया है इनिशिएटिव। दोनों ही सही है, none of these are incorrect, यानी कि कोई भी गलत नहीं है, दोनों सही है। माउंट आबू शांतिवन राजस्थान में महिला सशक्तिकरण से सामाजिक परिवर्तन विषय पर दो दिवसीय महिलाओं के नेशनल कन्वेंशन कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया था? तो ये प्रेसिडेंट ने किया था, रामनाथ कोविंद जी ने। ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य के स्वास्थ्य क्षेत्र में डिजिटल प्रौद्योगिकियों के विकास के लिए जिनेवा स्विट्जरलैंड अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य एवं कृत्रिम बुद्धिमत्ता अनुसंधान सहयोग I D A I R के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इस इंस्टीट्यूट के साथ हस्ताक्षर किए हैं पंजाब ने। ऑप्शन नंबर सी, पंजाब। इनमें से किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 1 DECEMBER 2020 को गरीब परिवारों को आर्थिक लाभ पहुंचाने के लिए अंतरण योजना, प्रत्यक्ष लाभ अंतरण योजना अरुणोदय शुरू की है? अरुणोदय स्कीम है असम की। ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्यारहवें राष्ट्रीय अंगदान दिवस के अवसर पर अपनी तरह के पहले ऑर्गन डोनर मेमोरियल का उद्घाटन किया है? ऑर्गन डोनर मेमोरियल का उद्घाटन किया गया है राजस्थान में। Option number B. Firefly bird diverters initiative लिया गया है। ये जो है ministry of environment forest and climate change ने convention on biological diversity CBD के साथ मिलकर के शुरू किया है। इसका उद्देश्य है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स जो हैं अपनी उड़ान के दौरान बिजली के तारों में फंस करके अपनी जान ना गंवा दें, ठीक। उसके बाद लिखा हुआ है इसमें स्टैटिक फैक्ट है कि क्या ग्रेट इंडियन बस्टर्ड आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल है। इसमें कौन सा सही है? इसमें तीनों सही है, ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी, क्योंकि तीनों ही स्टेटमेंट सही है।
निम्नलिखित कथन में से सही कौन सा है आपको पहचानना है। रामायण क्रूज सेवा भारत की पहली लग्जरी क्रूज सेवा उत्तर प्रदेश के अयोध्या में सरयू नदी पर शुरू की गई है, सही है। उसके बाद ग्रीन चारकोल प्रोग्राम हैकाथॉन जो है R K Singh minister of power and new and renewable energy के द्वारा शुरू किया गया था, लॉन्च किया गया, सही है। और पहली बार दो शब्दकोश कंपनियों मरियम वेबस्टर और डिक्शनरी डॉट कॉम ने महामारी शब्द को वर्ष का अपना शब्द घोषित किया, यानी एपिडेमिक को मरियम वेबस्टर जो आपकी बहुत बड़ी मतलब कह सकते हैं english की वेबसाइट है उसने और डिक्शनरी डॉट कॉम दोनों ने एपिडेमिक को या फिर कह सकते हैं पैंडेमिक को, एपिडेमिक यहाँ पर सही नहीं वर्ड है, पैंडेमिक को यहाँ पर माना है वर्ड ऑफ द ईयर. और क्यों? कोरोना वायरस की वजह से। हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर D, all of the above, तीनों ही कथन सही हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने 2024 में चंद्रमा पर एक मानव रहित यान उतारने के लिए बेरसैट टू परियोजना लॉन्च की है? तो बेरसैट टू परियोजना है यहाँ पर इसराइल की, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारत सरकार ने हाल ही में पेरिस समझौते के कार्यान्वयन के लिए एक शीर्ष समिति गठन किया है, हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं गवर्नमेंट स्कीम वाले में। और एवियन इन्फ्लुएंजा डिसीज डिटेक्ट की गई है एक पोल्ट्री फार्म में जापान में। तो पोल्ट्री फार्म में डिटेक्ट तो की गई है लेकिन ह्यूगा में की गई है। यहाँ पर जो है दूसरे, अच्छा हाँ, ये जापान के ह्यूगा शहर में की गई, तो ये भी करेक्ट हो गया। आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पर C, both one and two correct. इनमें से किस देश की सरकार ने तीन करोड़ कोविड वैक्सीन खुराक को मुफ्त करने की घोषणा की है? ये घोषणा की है बांग्लादेश ने, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पूर्वी समर्पित फ्रेट कॉरिडोर यानी ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के तीन सौ इक्यावन किलोमीटर लंबे न्यू भावपुर न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन किया है। किस राज्य में स्थित है ये बताना है। तो ये खंड स्थित है आपका उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी। यूपीजी के, के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो गया ये क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने निमोनिया के खिलाफ भारत का पहला स्वदेशी टीका लॉन्च किया है। इस टीके का निर्माण सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने Bill and Melinda Gates Foundation के साथ मिलकर किया है। टीके का नाम क्या है बताना है। टीके का नाम है न्यूमोसिल, ऑप्शन नंबर ए। इनमें से किस राज्य की सरकार ने सभी मदरसों को बंद करके इन मदरसों को सामान्य स्कूल में परिवर्तित करने का निर्णय लिया है? लिया है निर्णय असम ने, ऑप्शन नंबर सी। और केरल की 21 वर्षीय आर्या राजेंद्रन भारत की सबसे युवा मेयर बन गई हैं। 21 वर्षीय, ये केरल के किस शहर की मेयर बनी है? ये बनी है तिरुवनंतपुरम की मेयर, ऑप्शन नंबर ए। और इनकी पार्टी का नाम पूछ लें तो सीपीआई होगा। और इनकी पिक भी हमने शेयर की थी, आ, मतलब इनसे रिलेटेड पिक न्यूज़ की लिंक हमने अपने फ्री वाले टेलीग्राम में शेयर की थी जिस दिन ये न्यूज़ आई थी। हमको बताना है ICC awards of the decade के संबंध में कौन सा जोड़ा गलत सुमेलित है ये बताना है। तो गलत सुमेलित है ये वाला, T twenty cricketer of the decade Dhoni नहीं है, इनको स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट वाला मिला है, ये है राशिद खान। एम एस धोनी की जगह यहाँ पर होगा राशिद खान जो यहाँ पर लिखा हुआ है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर ए, ए वाला गलत ढंग से मिलाया गया है, बाकी सही है। निम्नलिखित में से हाल ही में किस राज्य ने महामारी श्रेणी में 2020 के डिजिटल इंडिया अवार्ड्स में पुरस्कार जीता है? तो महामारी श्रेणी में जीता है गुजरात बिहार ने, sorry option number B Bihar ने। हाल ही में वैज्ञानिकों ने एक सनरोज की नई प्रजाति की खोज कहाँ पर की है ये बताना है। तो ये वेस्टर्न घाट्स में की गई है, ईस्टर्न घाट्स में, सॉरी, आंध्र प्रदेश में, प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। उसके बाद हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में मोनपा हस्तनिर्मित पेपर यूनिट की स्थापना किस विभाग के द्वारा की गई है? ये की गई है आपकी केवीआईसी के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी केवीआईसी के द्वारा। इनमें से कौन सा कथन सही है? भारत की पहली driverless fully automated train Delhi metro में जनकपुरी वेस्ट से बोटानिकल गार्डन तक चलेगी, सही है, और ये मजेंटा लाइन पर चलेगी। और पीएम मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया 28 दिसंबर 2020 को। दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 28 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने भारत की सवी किसान रेल को लॉन्च किया और ये ट्रेन महाराष्ट्र के संगोला और पश्चिम बंगाल के शालीमार के बीच चलेगी। दोनों स्टेटमेंट सही है और पहली किसान रेल के बारे में भी यहाँ पर दे दिया है और इससे पूछे जाने की संभावना बहुत है। सभी के बारे में पूछ सकते हैं कहाँ से कहाँ तक चली, तो याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा सी सही होगा, दोनों स्टेटमेंट सही है भारत की सवी किसान रेल के बारे में। इसरो अपनी ग्रीन प्रोपल्शन टेक्नोलॉजी का उपयोग किस अभियान में करेगा? तो ये करेगा गगनयान में, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? विशाखापट्टनम नगर निगम को प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन में 2019 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले नगर निकाय के रूप में चुना गया है। मिर्जापुर को यहाँ पर मिला है बेस्ट परफॉर्मिंग म्युनिसिपल बॉडी का अवार्ड, ठीक है। उसके बाद नगर पंचायत मलिहाबाद लखनऊ को पहला स्थान मिला है और हरिहरपुर को दूसरा स्थान मिला है पंचायतों कैटेगरी में। आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, सारे के सारे ऑब्जर्वेशन करेक्ट है। यूएस सीनेट ने अभी हाल ही में तिब्बतन लोगों के सपोर्ट में बिल पारित किया था और सही है ये दोनों स्टेटमेंट इसके बारे में। आंसर हो जाएगा हमारा C. Ease of doing business सुधारों को पूरा करने वाला छठा राज्य बन गया है राजस्थान, और इससे पहले जो राज्य बन चुके हैं ease of doing business reforms को लागू करने वाले वो हैं तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और कर्नाटक। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. नया कोविड नाइन्टीन स्ट्रेन जो है सबसे पहले ब्रिटेन में पाया गया, याद रखिएगा, और इसका नाम रखा गया है वेरिएंट ऑफ कंसर्न या फिर V O C twenty twenty twelve zero one. Answer हो जाएगा C, both one and two. हाल ही में जल जीवन मिशन और उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग ने नवाचार चुनौती यानी कि इनोवेशन चैलेंज को लॉन्च किया है। राष्ट्रीय मिशन है जल जीवन मिशन, जिसका उद्देश्य है 2024 तक हर घर में नल के द्वारा पोर्टेबल ड्रिंकिंग वाटर उपलब्ध करवाना। इसकी डेडलाइन पूछी गई थी, ये कब तक करेगा? 2024 तक। आंसर हो जाएगा इसमें both one and two. Answer हो जाएगा C, both one and two.
ई संपदा पोर्टल किसने लॉन्च किया है? ई संपदा पोर्टल लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर्स ने, ministry of housing and urban affairs ने। भारत के आयकर विभाग ने त्वरित आईटीआर फाइलिंग के लिए एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? उसका इनिशिएटिव का ना, नाम है झटपट प्रोसेसिंग। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में भारत की पहली hot air balloon safari launch की गई? पहली हॉट एयर बलून सफारी है, याद रखिएगा। हॉट एयर बलून तो बहुत है भारत में, लेकिन hot air balloon safari Bharat की सबसे पहली कहाँ पर खुली है? ये खुली है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में, ऑप्शन नंबर बी। 18 दिसंबर 2020 तक भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पाँच सौ इक्यासी दशमलव एक तीन एक अरब डॉलर तक पहुंच गया। विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत पांचवें पर है और चीन प्रथम स्थान पर है इस समय। तो आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two. ये सब आंकड़े का भी पूछ लिए जाते हैं करंट अफेयर में, इसलिए इनको याद रखिएगा। भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी गुजरात में स्थापित की जाएगी और हमको ये बताना है कि रिफाइनरी के लिए लिथियम हम कहाँ से आयात करेंगे। इस रिफाइनरी के लिए लिथियम हम मंगवाएंगे ऑस्ट्रेलिया से, ऑप्शन नंबर सी। और ये लिथियम रिफाइनरी के लिए मणिकरण पावर लिमिटेड जो है ये इन्वेस्ट करेगी एक हज़ार करोड़ रुपए, ये भी याद रखिएगा। सेंट्रल निवेश क्लियरिंग सेल के बारे में बताना है। भारत सरकार केंद्रीय निवेश क्लियरिंग सेल को अप्रैल 2021 तक लॉन्च करेगी और ये वन स्टॉप डिजिटल प्लेटफॉर्म के रूप में काम करेगा, जिससे सारी क्लियरेंसेस और अप्रूवल जो है हासिल की जा सकेगी ऑनलाइन। और केंद्रीय निवेश क्लियरिंग सेल की स्थापना की घोषणा बजट 2021 भाषण में की गई थी, मतलब 2020-2021 भाषण में इसको बताया गया था। आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above correct है। हाल ही में किस राज्य ने एकीकृत नशीली नशा रोकथाम उपचार प्रबंधन और पुनर्वास कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर बी। 25 दिसंबर 2020 को गुड गवर्नेंस डे के दिन प्रधानमंत्री मोदी जी ने कितने किसानों को किसान सम्मान निधि के तहत, पीएम किसान के तहत अट्ठारह हजार करोड़ रुपए की किश्त जारी की है? ये तरह के क्वेश्चन आते हैं काफ़ी एग्जाम्स में। इसमें आपको ये सिर्फ पता होना चाहिए था कि कितने राशि मिलती है, तो 2000 मिलती है, तो 18,000 करोड़ रुपए कितने किसानों को जारी की गई होगी? 9 करोड़ किसानों को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने कोविड 19 वैक्सीन मार्केट डैशबोर्ड को कोवैक्स खरीद समन्वयक और खरीद एजेंट के रूप में लॉन्च किया है? तो ये है यूनिसेफ, ऑप्शन नंबर सी। 24 दिसंबर 2020 को एक आंकड़ा जारी किया गया था कि आयुष्मान भारत के बेनिफिशरीज की संख्या अब 1.5 करोड़ तक पहुंच चुकी है। और chief executive officer Ayushman Bharat और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के कौन है? डॉक्टर इंदु भूषण। और पर फैमिली जो है 5 लाख रुपए का यहाँ पर इंश्योर इंश्योरेंस दिया जाता है। आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे के सारे सही है।
पंडित मदन मोहन मालवीय के बारे में कुछ स्टैटिक ये चीज़ें आप देखिए और इसमें हमको बताइए कौन सा यहाँ पर सही है। आप इस क्वेश्चन का आंसर हमको कमेंट करके बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ओडिशा के राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम बनेगा हॉकी का, अब बीस हज़ार की दर्शक क्षमता यहाँ पर होगी। यहाँ पर 2023 के पुरुष हॉकी विश्व कप के मैचों का आयोजन भी किया जाना है। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. निम्नलिखित में से कौन सा गलत है आपको बताना है। सो कार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स को भारत की बयालीसवीं रामसर साइट के रूप में शामिल किया गया है, ये सही है। उसके बाद है कि ये जो है पहली रामसर साइट है लद्दाख की, ये वाला रॉन्ग है क्योंकि ये दूसरी रामसर साइट साइट है लद्दाख की। उसके बाद बर्ड लाइफ इंटरनेशनल ने सो कार बेसिन को ए वन कैटेगरी की इम्पोर्टेंट बर्ड एरिया में रखा है, सही है। आंसर हो जाएगा इसमें ओनली टू, सेकंड वाला रॉन्ग है, बाकी वन एंड थ्री करेक्ट है। December 2020 में 100 परसेंट एफ की मंजूरी केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस क्षेत्र में दी है? डी टू एच में, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद इंपॉर्टेंट है कि मंत्रिमंडल ने बोडो भाषा, किस राज्य के मंत्रिमंडल ने बोडो भाषा को राज्य की आधिकारिक भाषा बनाने के लिए एक विधेयक को मंजूरी दी है? इसका आंसर हो जाएगा असम, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने गरीब देशों को प्लास्टिक अपशिष्ट निर्यात करने पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये है यूरोपियन यूनियन। हाल ही में अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है और वो एक क्लब के तौर पर एक क्लब के तौर पर खेलते हुए सबसे अधिक स्कोर करने वाले यहाँ पर बन गए हैं, सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। इन्होंने पेले का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया था। तो कितने गोल करने के बाद इन्होंने पेले का रिकॉर्ड तोड़ा ये बताना है। 643 गोल थे पेले के और इन्होंने 644 कर लिए और इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही होगा। भारत के पहले made in India digital asset management platform का नाम क्या होगा ये बताना है। इसका नाम होगा डिजी बॉक्स, डिजी बॉक्स डी। उसके बाद है कि किस नदी बेसिन के आर क्लस्टर में रिलायंस और ब्रिटिश पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस का उत्पादन करेंगे? ये करेंगे कृष्णा गोदावरी आर क्लस्टर पर, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हाल ही में C S I R N I S C A I R ने 22 दिसंबर को वैज्ञानिका यानी कि अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान साहित्य महोत्सव का उद्घाटन किया था और इसकी थीम है science for self reliant India and global welfare. Answer हो जाएगा सी, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं, दोनों ही करेक्ट हैं। इसका उद्घाटन मोदी जी ने किया था और समापन भाषण था यहाँ पर वेंकैया नायडू जी का। हाल ही में वित्त मंत्रालय ने कोविड 19 के कारण इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड का निलंबन कर दिया था 25 दिसंबर तक। अब इसको और आगे बढ़ा दिया है। अभी कब तक निलंबित रहेंगे इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड? ये निलंबित रहेंगे मार्च 2021 तक।
आगे है कि पाकिस्तान मूल की करीमा बलोच का हाल ही में कनाडा के तो टोरंटो में निधन हुआ है। उनका संबंध किस क्षेत्र से है? वो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थी, ऑप्शन नंबर सी। इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि दो सालों में चौथी बार चुनाव इनमें से किस देश में होने वाले थे? ये होने वाले थे इसराइल में। J S A two catch the rain awareness generation campaign के बारे में पहला कथन है कि इस अभियान की शुरुआत किरण रिजिजू कर रहे हैं। इस अभियान को राष्ट्रीय जल मिशन ने नेहरू युवा केंद्र संगठन के सहयोग से लॉन्च किया है। इसकी टैग लाइन है catch the rain where it falls when it falls. और चौथा स्टेटमेंट है कि ये अवेयरनेस कैंपेन DECEMBER 2020 से मार्च 2021 तक चलेगी। तो आंसर हो जाएगा इसमें उपर्युक्त सभी, चारों स्टेटमेंट सही है। विश्व के सबसे बड़े telescope 500 metre aperture spherical telescope FAST को अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिकों के लिए किस देश ने खोल दिया या फिर इसका अनावरण शुरू कर दिया है? ये चाइना का है telescope FAST, option number C. Japan सरकार ने अगले वित्त वर्ष के लिए पाँच सौ five point three four trillion yen के रक्षा बजट को मंजूर किया है। पिछले वर्ष के मुकाबले जापान ने रक्षा बजट में एक दशमलव एक प्रतिशत की वृद्धि की है। दोनों सही है, आंसर हो जाएगा सी यहाँ पर। और हाल ही में किस देश ने कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन खोजा है जिसका नाम है B B point one point one point seven. ये स्ट्रेन खोजा है यूके ने, option number B. DRIP two के बारे में बात करना है, dam rehabilitation and improvement project. हाल ही में विश्व बैंक ने भारत में मौजूदा बांधों के प्रदर्शन में सुधार लाने के लिए, उनकी सुरक्षा में सुधार के लिए 250 मिलियन डॉलर की मंजूरी दी है। ड्रिप टू के लिए ये धनराशि आवंटित की गई है। इस धनराशि का उपयोग भारत में 120 बांधों को मजबूत करने के लिए किया जाना है। तो ये सही आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above, सारे के सारे स्टेटमेंट ये करेक्ट हैं। हाल ही में स्किल इंडिया ने किस शहर में कौशल विकास के लिए पहला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया है? पहला सीओई सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया गया है गुरुग्राम हरियाणा में, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने देश में स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस गतिविधियों के लिए एक समर्पित नियंत्रण केंद्र स्थापित किया है। इसका नाम क्या है? इसका नाम रखा गया है नेत्र और उसका फुल फॉर्म है network for space object tracking and analysis. तो आंसर हो जाएगा ए, नेत्र। वेस्टर्न सहारा कॉन्फ्लिक्ट के बारे में तीनों स्टेटमेंट दिए हुए हैं, तीनों स्टेटमेंट वेस्टर्न सहारा कॉन्फ्लिक्ट के बारे में सही है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी। अगला क्वेश्चन, इसमें पहला स्टेटमेंट है कि हैदराबाद में नेहरू जूलॉजिकल पार्क को I S O nine double zero one Two zero one five certification प्रदान किया गया है। ये चिड़ियाघर I S O nine zero double one two zero one five गुणवत्ता प्रबंधन मानक प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला भारत का पहला जू बन गया है। आंसर हो जाएगा इसमें option number C, one and two both correct. Mumbai स्थित एक एनजीओ प्रजा फाउंडेशन द्वारा शहरी शासन सूचकांक जारी किया गया है। इस सूचकांक में किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? अर्बन गवर्नेंस इंडेक्स में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है इनके इंडेक्स में ओडिशा ने, ऑप्शन नंबर बी। और कोविड 19 वैक्सीन का उपयोग करने वाला दुनिया का पहला देश बना है Britain, option number A. Go for zero policy किसकी है? ऑस्ट्रेलिया की। मनोज मुकुंद नरवणे यूएई पहुँचने वाले पहले हमारे सैन्य प्रमुख बने हैं। उसके बाद 10 दिसंबर को आधारशिला रखी गई थी नए हाउस की, और तीनों स्टेटमेंट इस तरीके से सही हो जाते हैं, option number D. Google India ने हाल ही में अपना 2020 का वार्षिक ईयर इन सर्च परिणाम जारी किया है। इसमें सबसे ज़्यादा खोजे गए व्यक्ति कौन है? तो भारत में सबसे ज़्यादा खोजा गया है जो बिडेन को, ऑप्शन नंबर ए। और भारत में सबसे ज़्यादा खोजा गया भारतीय व्यक्ति है अर्णब गोस्वामी। हाल ही में किस संस्था की टीम ने चीन जाकर कोविड 19 की उत्पत्ति की जाँच करने का फैसला किया था? डब्ल्यू एच ओ ने, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? 14 दिसंबर को नीति आयोग ने भारत में 2035 पब्लिक हेल्थ सर्विलांस का विजन जारी किया है। Export import bank of India EXIM ने हाल ही में उज्बेकिस्तान में विभिन्न बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए 448 मिलियन अमेरिकी डॉलर्स की लाइन ऑफ क्रेडिट जारी की है। ये दोनों ही चीज़ें हम देख चुके हैं। आंसर हो जाएगा सी, बोथ करेक्ट, दोनों सही है। अमेरिका की संघीय सरकार और राज्यों ने किस कंपनी के खिलाफ प्रतिस्पर्धा को खत्म करने का आरोप लगाते हुए मुकदमा शुरू किया है? फेसबुक के खिलाफ इन्होंने इन्होंने लगाया है कि फेसबुक ने कंपटीशन ही एलिमिनेट कर दिया है। मतलब कुल मिलाकर मार्केट को मोनोपोलाइज करने के लिए मुकदमा लगाया गया है फेसबुक पर यूएस के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। अग्नि सुरक्षा अनुमोदन के लिए एक ऑनलाइन तंत्र शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? ये बना है गुजरात, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है कि 14 दिसंबर 2020 को शहीद बुद्धिजीवी दिवस किस देश में मनाया जाता है? ये मनाया जाता है बांग्लादेश में, इसको बोलते हैं मार्टिर्ड इंटेलेक्चुअल्स डे। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है, यानी कि नॉट करेक्ट है बताना है। पहला है कि नर्स सैंड्रा लिंडसे अमेरिका में कोविड 19 का टीका प्राप्त करने वाली पहली महिला बनी है, करेक्ट है ये। उसके बाद है कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के साथ मिलकर के डाक पे नाम की सुविधा शुरू की है, ऐप शुरू किया है। 15 दिसंबर 2020 को तटरक्षक बल की इंटरसेप्टर नाव को गुजरात के हजीरा में शामिल कर लिया गया था, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें नन ऑफ the above, कोई भी इन, जो है गलत नहीं है, इस वजह से तीनों सही है, तीनों स्टेटमेंट सही है।
किस भारतीय दूरसंचार कंपनी ने machine connectivity solutions company Skylotec के साथ मिलकर के भारत में एक पहले उपग्रह आधारित narrow band IoT network launch किया है? आईओटी मतलब इंटरनेट ऑफ थिंग्स। तो ये किसने किया है? बीएसएनएल ने, ऑप्शन नंबर बी। दुनिया की सबसे बड़ी विशालकाय मेट्रोवे रेडियो टेलीस्कोप भारतीय वेधशाला थर्ड इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स मील का पत्थर सुविधा world's largest giant metrowave radio telescope Indian observatory has become the third electrical and electronic engineers milestone facility. तो ये पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, यहाँ पर ट्रांसलेशन में थोड़ी सी मिस्टेक है, इसको इग्नोर करिएगा। इंडियन फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला ने इनॉग्रेट किया था uh, तीन स्कूल जो कि नेपाल में गोरखा डिस्ट्रिक्ट में भारत की सहायता से खोले गए हैं। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर बोथ करेक्ट, यहाँ पर आंसर हो जाएगा C, both one and two correct. आखिरी हमारा क्वेश्चन यहाँ पर mcq का यहाँ पर है फीफा विश्व कप का स्थल, यहाँ पर फीफा विश्व कप होने वाला है Ahmad bin Ali stadium. Ahmad bin Ali stadium का दौरा किया है हमारे फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर जी ने अभी हाल में 29 दिसंबर को, ठीक है। अट्ठाईस, अट्ठारह दिसंबर 2020 को स्टेडियम का इनॉग्रेशन हुआ था। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो हमारे एग्जाम में पूछी जा सकती है वो ये है कि कतर में एक अल बलाग ट्रेडिंग और कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनी है, उसने भारत की लार्सन एंड ट्यूब्रो के साथ मिलकर के इस स्टेडियम का कार्य पूरा किया है। तो इसमें पूछ सकते हैं कि भारत की कौन सी फर्म इसके निर्माण कार्य में इन्वॉल्व थी, तो आंसर हो जाएगा इसमें लार्सन एंड ट्यूब्रो। हमारा आंसर इसमें होगा डी, यानी कि तीनों स्टेटमेंट सही है, तीनों स्टेटमेंट सही है।